नमस्कार फ्रेंड्स, edushala में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम लोग एक अद्भुत किताब को देखने जा रहे हैं। आप दृष्टि पब्लिकेशन का नाम तो जानते ही हैं। दृष्टि किसी भी एग्जाम के लिए एक स्तंभ के रूप में है और उसने एक जबरदस्त बुक निकाली हुई है जिसका नाम ही है Prelims Success series. Prelims की सारी सफलताएं इससे निर्धारित होंगी, ये कंफर्म है। आप बिहार पीसीएस के लिए खासतौर से ये निकाली गई है, लेकिन जितने भी एग्जाम है, चाहे बिहार एसआई हो या कोई भी एग्जाम हो, यूपी का भी कोई भी एग्जाम हो, जो Prelims से रिलेटेड है, उसमें गारंटी है कि इसी से सारे प्रश्न रहेंगे। आप बिहार पीसीएस का या बिहार दरोगा वगैरह का कोई भी प्रश्न उठा के देख लीजिएगा प्रीवियस ईयर का, गारंटी है कि सारे प्रश्न आपको यहीं से मिलेंगे। एक भी प्रश्न, सिंगल प्रश्न इससे बाहर नहीं है, ये कंफर्म है। फ्रेंड्स, ये बहुत ही बेहतरीन बुक है। इस बुक को आप एग्जाम से पहले जितनी बार हो सके उतनी बार पढ़ के जाइए और ये मान के चलिए कि कितना भी कंपटीशन है आप उसके अंदर ही हैं, बाहर नहीं है। बहुत ही जबरदस्त सीरीज है। चलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा आप इसमें देख लीजिए कि कैसे हम क्या करेंगे। फ्रेंड्स, ये देखिए, ये वॉल्यूम वन है, इसमें इतिहास, भूगोल और राज्य व्यवस्था दिया हुआ है। इसी तरीके की दो किताबें हैं। इसमें देख लीजिए फ्रेंड्स, ये इतिहास में क्या-क्या कंटेंट है, पूरा चीज है, लगभग सब कुछ इसने जो है कंप्लीट किया है, कुछ भी छोड़ा नहीं है। आप इसमें देखिए, modern india का जो, जो भी कंटेंट है पूरा है। और इसमें देखिए कैसे दिया है, पहले तो वन लाइनर फॉर्म में दिया हुआ है इन्होंने, बहुत ही बेहतरीन तरीके से सारे तथ्य जितने हैं जो एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है सब दिए हुए हैं। उसके बाद, उसके बाद इन्होंने महत्वपूर्ण तथ्य, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स अलग से दिया हुआ है। देखिए स्मरणीय तथ्य है और स्मरणीय तथ्य के बाद प्रैक्टिस के लिए जो संभावित प्रश्न है और या फिर जो आए हुए प्रश्न है, ये इन्होंने प्रैक्टिस के लिए दिया हुआ है। तो इस वीडियो में आज हम लोग पूरा पेज बाय पेज आधुनिक भारत का इतिहास पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
चलिए स्टार्ट करते हैं। आधुनिक भारत के इतिहास में फर्स्ट चैप्टर है यूरोपीय कंपनियों का भारत आगमन। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे यूरोपीय कंपनी एवं उनकी स्थापना का वर्ष। तो कंपनी है और स्थापना वर्ष है। एस्तादो द इंडिया, ये पुर्तगाली कंपनी थी, इसका स्थापना वर्ष 1505 में है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की 1600 या 1599, ठीक है। वे वेरिंगदे ओस्त इंडिसे कंपनी, ये डच ईस्ट इंडिया कंपनी है और ये 1602 में इसकी स्थापना हुई थी। डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना आपका दो सोलह सौ सोलह में हो जाएगा। कंपनी द इंद ओरिएंटल, फ्रांसीसी कंपनी थी ये और ये सोलह में स्थापित हुई थी। स्वीडिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना 1731 में हुई थी। अब देखेंगे इनके क्रम देख लेंगे तो भारत में पुर्तगालियों का आगमन, चलिए तो इसको देखते हैं। सर्वप्रथम पुर्तगाली व्यापारी वास्को डी गामा सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे, ठीक है, सत्रह मई चौदह सौ अंठानवे को भारत के पश्चिमी तट पर अवस्थित बंदरगाह कालीकट पहुंचा। उसका स्वागत कालीकट के तत्कालीन शासक जमोरिन, ठीक है, जमोरिन ने किया, द्वारा किया गया था और यह कालीकट के शासक की उपाधि थी, ठीक है। अब नेक्स्ट है भारत में द्वितीय पुर्तगाली आगमन पेड्रो अल्वारेज कैब्राल के नेतृत्व में 1500 ईस्वी में हुआ था। पुर्तगाली, अब देखेंगे पुर्तगालियों का व्यापारिक घटनाक्रम। तो चौदह सौ अंठानवे में क्या होता है, वास्को डी गामा ने कालीकट की यात्रा करी थी। 1503 में पुर्तगालियों ने भारत में अपनी पहली फैक्ट्री की स्थापना कहाँ की थी, कोचिन में की थी। 1505 में देखें तो 1505 में पुर्तगालियों ने भारत में दूसरी फैक्ट्री, ठीक है, दूसरी फैक्ट्री लगाया था कन्नूर में, कन्नूर में स्थापित की थी। फ्रांसिस्को द अल्मीडा को भारतीय क्षेत्र का प्रथम गवर्नर बनाया गया। पुर्तगालियों को मजबूत समुद्री शक्ति के रूप में स्थापित करने के लिए अल्मीडा ने ब्लू वाटर पॉलिसी का सिद्धांत दिया था। तो ब्लू वाटर पॉलिसी किसकी रही, तो ये अल्मीडा की थी। 1509 में क्या हुआ था, अल्मीडा ने गुजरात, तुर्की एवं मिस्र के संयुक्त बेड़े को पराजित किया था। 1510 ईस्वी में अल्फांसो डी अल्बुकर्क 1509 में वायसराय बना था और अल्बुकर्क ने बीजापुर के सुल्तान को पराजित कर गोवा पर 1510 में अधिकार किया था। 1510 में गोवा पर अधिकार किया था। 1530 में पुर्तगालियों ने गोवा को अपने भारतीय राज्य की औपचारिक राजधानी बनाई थी, 1530 में बनाई थी, ठीक है। अब कार्ज आर्मेडा काफिला व्यवस्था ये क्या था, तो इसके माध्यम से पुर्तगालियों ने समुद्री व्यापार पर नियंत्रण कायम किया था, ये एक व्यवस्था थी। अब आगे देखिए, भारत में तंबाकू की खेती, जहाज निर्माण, प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत किसने करा था, पुर्तगालियों के आगमन के बाद ही ये हुआ था। पुर्तगालियों ने ही 1556 में गोवा में प्रथम प्रिंटिंग प्रेस की स्थापना करी थी। 1560 में गोवा में ईसाई धर्म न्यायालय की स्थापना की गई थी। 1542 में पुर्तगाली गवर्नर मार्टिन डिसूजा के साथ प्रसिद्ध ज्यूस संत जेवियर भारत आया था।
अब आगे देखेंगे, थॉमस बेस्ट नामक अंग्रेज अधिकारी ने पुर्तगालियों को स्वाली नामक स्थान पे, कहाँ पे? स्वाली नामक स्थान पे पराजित किया था। जबकि गोवा, दमन और दीव पर 1961 में तक 1961 तक पुर्तगालियों का अधिकार बना रहा था। तो 1961 तक पुर्तगालियों का अधिकार कहाँ बना रहा था? गोवा, दमन और दीव पे। अब हम लोग आगे देखेंगे भारत में डचों का आगमन। तो सबसे पहले इसमें भारत आने वाली दूसरी जो यूरोपीय शक्ति थी ये कौन थे? डच थे। ये नीदरलैंड या हॉलैंड के निवासी थे। भारतीय उपमहाद्वीप पर डचों की उपस्थिति 1605 से 1825 तक बनी रही। 1602 में देखें तो विभिन्न डच कंपनियों को मिलाकर United East India Company of Netherland की स्थापना होती है और डच संसद के द्वारा कंपनी को युद्ध करने, संधियाँ करने, इलाके जीतने तथा किले बनाने का अधिकार दिया गया। डचों ने 1605 में मसूलीपट्टनम में प्रथम डच फैक्ट्री तथा दूसरी डच फैक्ट्री को पेतोपोली में स्थापित किया। 1610 में डचों ने चंद्रगिरी के राजा के साथ समझौता करके पुलिकट पुलिकट में एक अन्य फैक्ट्री की स्थापना की और उसने और उसे ही अपना मुख्यालय बनाया पुलिकट को। डचों ने यहाँ पर स्वर्ण सिक्के पैगोडा ढाले, तो स्वर्ण सिक्कों को क्या पैगोडा कहा जाता है, इन्होंने यहाँ पे ढाले। बंगाल में प्रथम डच फैक्ट्री की स्थापना पिपली में 1627 ईस्वी में की गई। सोलह में हुगली के निकट चिनसूरा में अपनी कोठी स्थापित की और यहाँ स्थित डच किले का नाम क्या रखा? गुस्तावुस फोर्ट था, गुस्तावुस फोर्ट। अब आगे देखते हैं 1690 में पुलिकट के स्थान पर नेगापट्टम को डच गवर्नर का मुख्यालय बनाया गया। डच फैक्ट्रियों के प्रमुखों, जिन्हें फैक्टर कहा जाता था, अंग्रेजों और डचों के बीच सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में बेदरा का युद्ध होता है और इस युद्ध के बाद अंतिम रूप से भारत में डचों का पतन हो गया। डच व्यापारिक व्यवस्था कार्टल, कार्टल क्या था? अर्थात सहकारिता पर यह आधारित था और इस व्यवस्था का उल्लेख 1722 ईस्वी के दस्तावेजों में मिलता है। तो अब हम लोग देखेंगे भारत में अंग्रेजों का आगमन। पहले पुर्तगालियों का देखा, फिर डचों का, अब अंग्रेजों का आगमन देखेंगे। तो अंग्रेजों द्वारा 1599 में governor of company and merchants of London trading to the East Indies, इतना छोटा नाम था इनके कंपनी का। तो ये कंपनी की स्थापना होती है 1599 में और इस समय देखा जाए तो भारत में कौन शासन कर रहा था? अकबर। तो अकबर के समय ये अपनी ये कंपनी बनाते हैं, ठीक है। इंग्लैंड की महारानी ने 31 दिसंबर 1600 ईस्वी में एक चार्टर के द्वारा इस कंपनी को भारत में 15 वर्षों तक व्यापार करने की आज्ञा प्रदान करती हैं इंग्लैंड की महारानी। कब? 1600 में। 1608 में इंग्लैंड के राजा जेम्स प्रथम का अकबर के नाम पत्र लेकर मुगल बादशाह जहांगीर के दरबार में कैप्टन हॉकिंस आया और वहाँ हे, वह हेक्टर नामक जहाज से सूरत बंदरगाह पर उतरा था, ठीक है। तो जहांगीर के दरबार में कैप्टन हॉकिंस आया था कब? 1608 में, और वह हेक्टर नामक जहाज से आया था और सूरत बंदरगाह पर उतरा था। 1609 में मुगल बादशाह जहांगीर से मिलकर सूरत में बसने की आज्ञा मांगी, परंतु स्थानीय विरोध के कारण उसे आज्ञा नहीं मिली थी, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, फारसी और मुगल तहजीब के उसके ज्ञान से प्रभावित होकर जहांगीर ने उसे 400 का मनसब तथा इंग्लिश खान की उपाधि दी थी। अब मुगल बादशाह जहांगीर ने 1613 ईस्वी में एक फरमानी जा, फरमान जारी किया और उसमें अंग्रेजों को सूरत में थॉमस एल्डवर्थ के अधीन व्यापारी कोठी खोलने की इजाज़त दे दी। 1615 में सम्राट जेम्स प्रथम का दूत सर टॉमस रो जहांगीर के दरबार में पहुंचा, जिसने मुगल साम्राज्य के सभी भागों में व्यापार करने और फैक्ट्रियां स्थापित करने का अधिकार पत्र यानी कि शाही प्रमाण प्राप्त कर लेता है। 1611 में अंग्रेजों ने सर्वप्रथम मसूलीपट्टनम में व्यापारिक कोठी की स्थापना की। 1632 में गोलकुंडा के सुल्तान से अंग्रेजों ने एक सुनहला फरमान प्राप्त किया। इसके अनुसार क्या था, 500 पैगोडा सालाना देकर उन्हें गोलकुंडा राज्य के बंदरगाहों में स्वतंत्रता पूर्वक व्यापार करने की आज्ञा मिल गई। 1661 में इंग्लैंड के सम्राट चार्ल्स द्वितीय का विवाह पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन से होता है और इस विवाह में पुर्तगालियों ने बम्बई को दहेज के रूप में चार्ल्स को भेंट कर दिया और जिसे उन्होंने 10 पाउंड के वार्षिक किराए पर कंपनी को दे दिया। सोलह में फ्रांसिस डे ने चंद्रगिरी के राजा से मद्रास को पट्टे पर लेकर कारखाने की स्थापना की तथा एक किले का निर्माण करवाया जिसे फोर्ट सेंट जॉर्ज नाम दिया गया। कंपनी ने सोलह ईस्वी में बंगाल के सूबेदार अजीम उस शान को बारह हजार रुपये का भुगतान कर तीन गांवों सूतानाती, कालीकाता और गोविंदपुर की जमींदारी प्राप्त कर ली तथा फोर्ट विलियम नामक किले का निर्माण करवाया और कालांतर में जॉब चार्नॉक के द्वारा इसी जगह पर कलकत्ता नगर बसाया गया। अब आगे देखेंगे भारत में डेनिश का आगमन। भारत में अंग्रेजों के बाद 1616 में डेनिशों का आगमन हुआ और तंजोर के त्रैंकोबर में 1620 में उन्होंने पहली फैक्ट्री स्थापित की। अपनी दूसरी फैक्ट्री 1676 में बंगाल के सीरमपुर में स्थापित किया। 1745 में उन्होंने अपनी सभी फैक्ट्रियां अंग्रेजों को बेच दी तथा ये भारत से चले गए। अब नेक्स्ट देखेंगे यूरोपीय वाणिज्य के आरंभ में संबंध स्थल देखेंगे। तो पुलिकट, पुलिकट तमिलनाडु में स्थित बंदरगाह है जो भारत में डचों का प्रमुख बंदरगाह रहा। सुतानाती, कालीकाता व गोविंदपुर, इन तीन गांवों को मिलाकर कलकत्ता की स्थापना हुई थी। चाउल क्या है? महाराष्ट्र में पश्चिमी घाट पर स्थित है ये। यहाँ पुर्तगाली का व्यापारिक केंद्र था। चटगांव यह वर्तमान बांग्लादेश में स्थित है, जिसे पुर्तगाली पुर्तगाली ग्रैंड पोर्ट कहते थे। अब देखेंगे भारत में फ्रांसीसियों का आगमन। भारत में व्यापारिक यूरोपीय कंपनियों में फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी का आगमन सबसे अंत में हुआ। फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना सोलह में होती है। फ्रांसीसी सम्राट लुई चौदह के मंत्री कोलबर्ट के द्वारा की गई थी। ठीक है, इस कंपनी का मूल नाम क्या था? कंपनी द इंद ओरिएंटल था। फ्रांसीसियों की प्रथम फैक्ट्री जो थी सोलह सौ अड़सठ में फ्रैंक कैरो द्वारा सूरत में स्थापित की गई थी तथा दूसरी फैक्ट्री मरकारा ने गोलकुंडा के सुल्तान से अनुमति लेकर मसूलीपट्टनम में 1669 में स्थापित किया था। 1673 में कंपनी के निदेशक फ्रैंको मार्टिन और वेलांग द लेस्पिने ने वलीकोंडपुरम के मुस्लिम सूबेदार शेर खान लो, लोदी से गांव प्राप्त करके एक फ्रांसीसी बस्ती स्थापित की, जिसे पांडिचेरी के नाम से जाना जाता है। भारत में फ्रेंच कंपनियों का मुख्यालय पांडिचेरी था। बंगाल के क्षेत्र में इनकी प्रमुख फैक्ट्री चंद्रनगर में स्थापित थी। अंग्रेज समर्थित डचों ने सोलह सौ तिरानवे में फ्रांसीसियों से पांडिचेरी ले ली, पर सोलह सौ संतानवे ईस्वी में रिजवी की संधि द्वारा इसे वापस लौटा दिया। अंग्रेजों और फ्रांसीसियों के मध्य हुए कर्नाटक के युद्ध में अंततः अंग्रेज विजयी हुए। अब कर्नाटक युद्ध देख लेते हैं। तो प्रथम कर्नाटक युद्ध हुआ था 1746 से 48 के बीच, और इसमें क्या-क्या हुआ था? इस युद्ध की शुरुआत जो हुई थी यूरोप में ऑस्ट्रिया के उत्तराधिकार युद्ध के साथ हुआ था। बार्नेट के नेतृत्व में अंग्रेजी नौसेना ने कुछ फ्रांसीसी जलपोत जब्त कर लिए, जिसके विरोध में फ्रांसीसियों ने भी मद्रास पर अधिकार कर लिया। मद्रास को घेर लिए जाने के बाद अंग्रेजों ने नवाब से संरक्षण मांगकर नवाब और फ्रांसीसियों को लड़ा दिया। फ्रांसीसी सेना और नवाब अनवरुद्दीन के बीच लड़ा गया सेंट थोमे के युद्ध जो 1748 में है। इसमें क्या होता है, नवाब की पराजय होती है और इससे भारतीय राजनीति के खोखलेपन एवं सैनिक दुर्बलता को यूरोपीय शक्तियों के समक्ष उजागर कर दिया। यूरोपीय व्यापारिक कंपनी से संबंधित व्यक्ति देख लेते हैं। वास्को डी गामा भारत आने वाला प्रथम यूरोपीय यात्री था। जॉन मिल्डेन हॉल ये भारत आने वाला प्रथम ब्रिटिश अधिकार नागरिक था। गैरोल्ड ओंगियार बम्बई का संस्थापक था। फ्रैंको मार्टिन कौन था? ये पांडिचेरी का प्रथम फ्रांसीसी गवर्नर था। फ्रैंको मार्टिन पांडिचेरी का प्रथम फ्रांसीसी गवर्नर था। फ्रांसिस डे मद्रास का संस्थापक था। जॉन सुरमन ये मुगल बादशाह फर्रुख सियर से विशेष व्यापारिक सुविधा प्राप्त करने वाले शिष्टमंडल का मुखिया था। फादर मॉन्सरेट ये अकबर के दरबार में पहुँचने वाले प्रथम पुर्तगाली शिष्टमंडल का अध्यक्ष था। अब आगे हम लोग प्रथम कर्नाटक युद्ध देख रहे थे, तो इसी में है यूरोप में एक्सला सैपल की संधि होती है 1748 में, तो इससे ऑस्ट्रेलिया के उत्तराधिकार का युद्ध समाप्त हो जाता है और संधि की शर्तों के अनुसार मद्रास अंग्रेजों को मिल जाता है। तो ये प्रथम कर्नाटक युद्ध था। अब द्वितीय कर्नाटक युद्ध देखेंगे, ये सत्रह सौ उनचास से चौवन के बीच होता है। निजामुल मुल्क आसफ जाह की मृत्यु 1748 में हो जाती है। इसके बाद उसका पुत्र नासिर जंग उसका उत्तराधिकारी बनता है, परंतु उसके भांजे मुजफ्फर जंग से उसके इस दावे को चुनौती देता है मुजफ्फर जंग। तो नासिर जंग और मुजफ्फर जंग में ये लड़ाई शुरू होती है। मुजफ्फर जंग चंदा साहब और डुप्ले की संयुक्त सेना ने सत्रह सौ उनचास ईस्वी में कर्नाटक के नवाब अनवरुद्दीन को अबूर के युद्ध में पराजित कर मार डालते हैं और कर्नाटक पर चंदा साहब का अधिकार हो जाता है। अंग्रेजों ने अर्काट प्रकरण का सहारा लेकर चंदा साहब की हत्या करवा देते हैं और इसके बाद मुहम्मद अली कर्नाटक का नवाब बन जाता है। इस युद्ध के उपरांत डुप्ले को फ्रांसीसी सरकार ने वापस बुला लेता है और गोडेहू गोडोहू को पांडिचेरी की गवर्नर बनाकर उसे भेजता है। गोडेहू ने अंग्रेजों से पांडिचेरी की संधि कर लेता है। तो इस तरह द्वितीय कर्नाटक युद्ध भी समाप्त हो जाता है। अब तृतीय कर्नाटक युद्ध ये सत्रह सौ अंठावन से तिरसठ के बीच हुआ। सत्रह सौ छप्पन में यूरोप में सप्तवर्षीय युद्ध की शुरुआत के साथ ही भारत में भी तृतीय कर्नाटक युद्ध की शुरुआत हो जाती है, परंतु वास्तविक युद्ध की शुरुआत जो था ये सत्रह सौ अंठावन में ही हो गया था, ठीक है। और ये French governor count de Lally के द्वारा मद्रास का घेरा डालने से हुआ था शुरू। तो 22 जनवरी 1760 को वांडीवास की लड़ाई में आयरकूट के नेतृत्व में अंग्रेजी सेना ने काउंट डी लाली के नेतृत्व वाली फ्रांसीसी सेना को पराजित कर देती है। और 1761 में अंग्रेजों ने पांडिचेरी को भी अपने अधिकार में कर लेते हैं और इस युद्ध का समापन जो होता है सत्रह की पेरिस की संधि से हो जाता है। तो इस तरह से तृतीय कर्नाटक युद्ध समाप्त हो जाता है, ठीक है। देखिए इस तरह से आपका ये चैप्टर कंप्लीट होता है, यूरोपीय कंपनियों का भारत आगमन, ठीक है। और इस चैप्टर के बाद स्मरणीय तथ्य और एमसीक्यूज दिया है, जो इसमें प्रत्येक चैप्टर के लास्ट में दिया हुआ है। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट फैक्ट इसमें दिए हुए हैं और जो एमसीक्यूज हैं वो भी बहुत इम्पोर्टेंट है। तो इन सब का पूरे हिस्ट्री आधुनिक भारत का इन सब का एक MASTER VIDEO, स्मरणीय तथ्य और एमसीक्यूज का एक MASTER VIDEO पहले ही अपलोड किया जा चुका है। ये दो तीन दिन पहले ही अपलोड किया जा चुका है, तो आप लोग उसको देख सकते हैं। चैप्टर देखेंगे ब्रिटिश कालीन प्रमुख अधिनियम तथा प्रशासक। चलिए तो देखते हैं ब्रिटिश कालीन महत्वपूर्ण अधिनियम। तो सबसे पहले इसमें रेगुलेटिंग एक्ट आएगा सत्रह सौ तिहत्तर का, तो इसके बारे में जानते हैं।
भारत के संवैधानिक इतिहास में सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी का रेगुलेटिंग एक्ट जो गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग के काल में पारित हुआ था और इस अधिनियम के द्वारा सत्रह सौ तिहत्तर में कलकत्ता में एक उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई थी, जिसमें एक मुख्य न्यायाधीश सर एलिजा इम्पे तथा तीन अवर न्यायाधीशों चैम्बर्स, लिमेस्टर, हाइड की नियुक्ति की गई थी। उच्चतम न्यायालय के निर्णय के विरुद्ध अपील जो है लंदन स्थित प्रिवी काउंसिल में की जाती थी। इसी में सत्रह सौ तिहत्तर का जो एक्ट है, इसी में मद्रास एवं बम्बई प्रेसिडेंसियों को कलकत्ता प्रेसिडेंसी के अधीन कर दिया गया, जिसका प्रमुख गवर्नर जनरल होता था। बंगाल में एक प्रशासक मंडल बनाया गया, जिसमें गवर्नर जनरल अध्यक्ष के रूप में तथा चार सदस्य जो थे नियुक्त किए गए थे। गवर्नर जनरल अध्यक्ष और चार सदस्य और थे। इन सदस्यों को गवर्नर या पार्षद कहा जाता था। इस मंडल में बहुमत से निर्णय होते थे, परंतु मत बराबर होने की स्थिति में अध्यक्ष अपना निर्णायक मत देता था। ठीक है, अब आगे देखेंगे दूसरा अधिनियम है सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट। इसमें क्या क्या हुआ था? तो सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट में व्याप्त खामियों को दूर करने के उद्देश्य से ब्रिटिश संसद ने सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में पिट्स इंडिया एक्ट पारित किया। इस एक्ट के माध्यम से छः छः जो छः सदस्यीय नियंत्रण बोर्ड, बोर्ड ऑफ कंट्रोल की व्यवस्था की गई थी। ठीक है, छः सदस्य थे इसमें। भारत का प्रशासन गवर्नर जनरल एवं उसकी तीन सदस्यीय परिषद के हाथ में रहेगा। परिषद सहित गवर्नर जनरल को इस बात का अधिकार होगा कि वह अन्य प्रेसिडेंसियों के कार्यों का निरीक्षण, नियंत्रण तथा निर्देशन कर सके। इस एक्ट के द्वारा दोहरे प्रशासन का प्रारंभ हुआ। तो कौन-कौन? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर किस लिए? व्यापारिक मामलों के लिए, और बोर्ड ऑफ कंट्रोल जो है राजनीतिक मामलों के लिए प्रशासन, ये दोनों हुआ। नेक्स्ट है भारत स्थित गवर्नर जनरल की जो नियुक्ति का अधिकार है ये कंपनी के डायरेक्टरों को दिया गया, जो ब्रिटिश सम्राट की पूर्व अनुमति से यह कार्य कर सकते थे। ब्रिटिश सम्राट को गवर्नर जनरल तथा अथवा गवर्नरों को वापस बुलाने का अधिकार था। अब चार्टर अधिनियम सत्रह सौ तिरानवे देखते हैं तो कंपनी का व्यापारिक एकाधिकार अगले 20 वर्षों तक के लिए बढ़ा दिया गया। इसमें मुख्य सेनापति को गवर्नर जनरल की परिषद का स्वतः ही सदस्य होने का अधिकार नहीं होगा जब तक कि उसे डायरेक्टरों की समिति के द्वारा विशेष रूप से नियुक्त न किया जाए।
बम्बई तथा मद्रास प्रेसिडेंसियों पर गवर्नर जनरल का अधिकार रहेगा। अब नेक्स्ट चार्टर अधिनियम है 1813। तो कंपनी के अधिकार को पुनः 20 वर्षों के लिए बढ़ा दिया गया। कंपनी का भारत के साथ जो व्यापार करने का एकाधिकार था इसको समाप्त कर दिया गया। यद्यपि उसके चीन चीन तथा चाय के साथ जो व्यापार होता था उस एकाधिकार को बना रहने दिया गया। भारतीय व्यापार सभी व्यापारियों के लिए खोल दिया गया, यद्यपि उन्हें कुछ विशेष सीमाओं के अधीन कार्य करना था। अब इसी समय ईसाई मिशनरियों को भारत में प्रवेश करने की छूट मिल गई। 1813 के चार्टर एक्ट द्वारा एक लाख रुपए की धनराशि प्रतिवर्ष अलग रखने का प्रबंध था ताकि भारत में साहित्य का पुनरुत्थान तथा उन्नति हो सके और शिक्षा को प्रोत्साहन मिल सके। कंपनी के सैनिक व असैनिक दोनों प्रकार के कर्मचारियों के प्रशिक्षण का भी प्रावधान किया गया। अब चार्टर अधिनियम 1833 देखेंगे तो कंपनी के अधिकार पत्र को 20 वर्षों के लिए पुनः बढ़ा दिया गया। कंपनी के चाय के व्यापार और चीन के सभी व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया। तो यहाँ पे जो चाय के व्यापार और चीन के साथ जो व्यापार था उसको भी समाप्त कर दिया गया। और फिर बंगाल के गवर्नर जनरल को अब भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन बने? तो ये लॉर्ड विलियम बेंटिक को बनाया गया। आगे देखते हैं, इसी में विधान बनाने के लिए गवर्नर जनरल की तीन सदस्यीय कार्यकारिणी में एक सदस्य की वृद्धि की गई, जिसे विधि सदस्य के रूप में मान्यता मिली। लॉर्ड मैकाले को सर्वप्रथम गवर्नर जनरल की परिषद में विधि सदस्य बनाया गया और इस अधिनियम के द्वारा विधि आयोग की गठन की व्यवस्था की गई। 1833 के एक्ट की सबसे महत्वपूर्ण धारा 87 थी। इसके द्वारा क्या हुआ? इसके द्वारा जाति और वर्ण के आधार पर सरकारी चयन में भेदभाव जो था ये समाप्त कर दिया गया। ठीक है, तो जाति और वर्ण के आधार पर जो सरकारी चयन में भेदभाव होता था यहाँ पे समाप्त किया गया है 1833 में। अब नेक्स्ट देखते हैं अठारह का चार्टर अधिनियम। ठीक है, तो कंपनी को कंपनी को भारतीय प्रदेशों की सम तथा उसके उत्तराधिकारियों की ओर से ट्रस्ट के रूप में जब तक संसद कोई व्यवस्था ना करे उस समय तक के लिए अपने अधीन रखने की अनुमति दी गई।
अठारह सौ तिरपन के चार्टर में ही हम लोग देख रहे हैं। डायरेक्टरों की संख्या 24 से घटाकर 18 कर दी गई, जिनमें से 6 क्राउन द्वारा मनोनीत किए जाने थे। भविष्य में रिक्त स्थानों की पूर्ति प्रतियोगिता परीक्षा के माध्यम से करने का निश्चय किया गया। विधि सदस्य को गवर्नर जनरल की कार्यकारी परिषद का पूर्ण सदस्य बना दिया गया। भारतवर्ष के लिए सर्वप्रथम एक विधान परिषद के गठन की व्यवस्था की गई, जिसमें अधिकतम 12 सदस्य थे। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को यह अधिकार दिया गया कि वह नई प्रेसिडेंसी का गठन कर सके। इसी आज्ञा द्वारा अठारह सौ उनसठ में 1859 में पंजाब में एक लेफ्टिनेंट गवर्नर नियुक्त किया गया। अठारह सौ तिरपन का जो चार्टर है, अधिकार पत्र ब्रिटिश भारत के इतिहास में अंतिम चार्टर एक्ट था। अब भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन देखेंगे तो इसमें भारत का शासन क्राउन के अधीन लाया गया। यह प्रशासन समाज के द्वारा नियुक्त एक पंद्रह सदस्यीय परिषद को सौंप दिया गया, जिसके अध्यक्ष को भारत राज्य सचिव के नाम से जाना गया। भारत राज्य सचिव जो है ब्रिटिश मंत्रिमंडल का एक सदस्य होता था। राज्य सचिव की पंद्रह सदस्यीय परिषद में आठ सदस्यों की नियुक्ति क्राउन के द्वारा और सात सदस्यों की जो नियुक्ति है ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के द्वारा की जानी थी। परिषद के सदस्यों में कम से कम आधे ऐसे व्यक्ति होने चाहिए जो भारत में दस वर्ष तक सरकारी सेवा कर चुके हों। भारत के गवर्नर जनरल को अब वायसराय कहा गया और वह क्राउन का सीधा प्रतिनिधि हो बन गया। ब्रिटिश भारत का प्रथम वायसराय कौन था? तो ये लॉर्ड कैनिंग था, अठारह सौ छप्पन से बासठ इसका कार्यकाल था। भारतीय परिषद अधिनियम 1861 देखेंगे तो इसके द्वारा ब्रिटिश संसद द्वारा 1861 में प्रथम भारतीय परिषद अधिनियम पारित किया गया और वायसराय की जो कार्यकारिणी परिषद में विधिवेत्ता सदस्य के रूप में पांचवा सदस्य इसमें शामिल किया गया। वायसराय की कार्यकारिणी परिषद को कानून बनाने की शक्ति प्रदान की गई, जिसके तहत क्या हुआ, लॉर्ड कैनिंग ने विभागीय प्रणाली की शुरुआत करी। भारतीय परिषद अधिनियम 1861 के अनुसार बम्बई एवं मद्रास प्रांतों को अपने लिए कानून बनाने तथा उनमें संशोधन करने का अधिकार पुनः प्राप्त प्रदान किया गया। वायसराय को कार्यकारिणी परिषद में न्यूनतम छः तथा अधिकतम बारह अतिरिक्त सदस्यों को मनोनीत करने का अधिकार दिया गया। इनमें से कम से कम आधे सदस्य गैर सरकारी होने थे तथा उनका कार्य जो काल था ये दो वर्ष तय किया गया। अब देखेंगे भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे, इसमें क्या था?
केंद्रीय केंद्रीय तथा प्रांतीय विधान परिषदों की जो सदस्य संख्या है उसमें वृद्धि की गई। केंद्रीय विधान परिषद में न्यूनतम 10 और अधिकतम 16 सदस्य निर्धारित किए गए। केंद्रीय विधानमंडल के सदस्यों को वित्तीय विवरण पर अपने विचार प्रकट करने, इसके साथ ही सार्वजनिक हितों के मामले में उन्हें छः दिन पूर्व सूचना देकर प्रश्न पूछने का अधिकार दे दिया गया। ठीक है, तो परंतु पूरक प्रश्न पूछने का अधिकार उन्हें अभी भी नहीं था। चुनाव पद्धति की शुरुआत करना इस अधिनियम की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता थी। तो अठारह सौ बानवे में चुनाव पद्धति का शुरुआत किया गया है, हालाँकि इसमें निर्वाचन शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। अब देखेंगे भारतीय परिषद अधिनियम 1909 मार्ले मिंटो सुधार। तो अक्टूबर 1906 में पेश की गई अरुडेल समिति की इस रिपोर्ट के आधार पर फरवरी 1909 में एक विधेयक तैयार कर ब्रिटिश संसद में प्रस्तुत किया गया और इसे ही उन्नीस इसे 1909 का मार्ले मिंटो सुधार कहा गया। केंद्रीय विधान परिषद में सदस्य संख्या को बढ़ाकर 69 कर दिया गया, जिसके अंतर्गत 37 जो था शासकीय एवं 32 अशासकीय सदस्य थे। 32 अशासकीय सदस्यों में से जो 5 था वो गवर्नर जनरल द्वारा मनोनीत, पाँच जो सीट थे ये गवर्नर जनरल के द्वारा मनोनीत किया जाता था और 27 जो था ये निर्वाचित किए जाते थे। भारत सचिव की परिषद तथा भारत के वायसराय की कार्यकारिणी परिषद में सर्वप्रथम किसी भारतीय सदस्य को नियुक्त किया गया। तो ये 1909 में, ठीक है, 1909 का ये भारतीय परिषद अधिनियम है जिसमें किसी भारतीय को नियुक्त किया गया। गवर्नर की कार्यकारिणी में प्रथम भारतीय सदस्य के रूप में सत्येंद्र सिन्हा को नियुक्त किया गया था। सभी निर्वाचित सदस्य अप्रत्यक्ष रूप से चुने जाते थे। पहली बार पृथक निर्वाचन व्यवस्था का प्रारंभ किया गया तथा मुसलमानों के लिए पृथक सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व प्रणाली लागू की गई। इस अधिनियम द्वारा विधान परिषदों के सदस्यों को अब वाद विवाद करने, पूरक प्रश्न पूछने का भी अधिकार दिया गया। इससे उन्हें यह अवसर मिल गया कि वे बजट या लोकहित के किसी विषय पर संकल्प प्रस्तावित करके प्रशासन नीति पर प्रभाव डाल सके। केंद्रीय विधान परिषद में सदस्यों का जो कार्यकाल है वो तीन वर्ष तय किया गया। चुनाव प्रणाली को, जिसे अठारह सौ बानवे ईस्वी में केवल परोक्ष रूप से स्वीकार किया गया था, अब विधिवत मान्यता मिल गई। ठीक है, अब देखेंगे भारत सरकार अधिनियम 1919 मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार। तो 1918 में मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट 1919 के भारत सरकार अधिनियम का आधार बना। 1919 के अधिनियम में पहली बार उत्तरदायी रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट शब्द का स्पष्ट प्रयोग किया गया 1919 में। प्रांतों में उत्तरदायी सरकार की स्थापना के लिए द्वैत शासन की शुरुआत करी गई और प्रांतीय सरकार के सभी विषयों को दो श्रेणियों में विभाजित कर दिया गया, हस्तांतरित और आरक्षित। ठीक है, स्थानीय स्वशासन, शिक्षा, समाज कल्याण, सार्वजनिक स्वास्थ्य, कृषि, उद्योग ऐसे जैसे जो विषय थे हस्तांतरित श्रेणी में रखे गए। पुलिस, जेल, भू राजस्व, सिंचाई, वित्त, खनिज संसाधन, वन जैसे जो विषय थे ये आरक्षित श्रेणी में रखे गए। प्रांतों में संवैधानिक तंत्र के विफल होने पर गवर्नर राज्य के प्रशासन एवं हस्तांतरित विषयों का दायित्व तो अपने ऊपर ले सकता था। भारत सचिव तथा गवर्नर जनरल आरक्षित विषयों में आवश्यकता पड़ने पर हस्तक्षेप कर सकते थे, परंतु उन्हें हस्तांतरित विषयों में हस्तक्षेप करने का अधिकार नहीं था। मताधिकार में वृद्धि की गई तथा सांप्रदायिक निर्वाचन पद्धति का और अधिक विस्तार कर दिया गया। वोट देने का अधिकार महिलाओं को भी दिया गया। केंद्रीय विधान सभा को द्विसदनीय बनाया गया तथा इसमें देखिए तथा दोनों सदनों में गैर सरकारी सदस्यों के बहुमत का प्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली द्वारा चयन करने का प्रावधान रखा गया। केंद्रीय विधानसभा को निम्न सदन कहा जाता था, जिसमें सदस्य संख्या कितनी थी? 145 थी। उस सदन तथा राज्य परिषद की जो सदस्य संख्या थी ये 60 थी। सदस्य प्रश्न पूछ सकते थे, अनुपूरक मांगे पेश कर सकते थे, स्थगन प्रस्ताव ला सकते थे, बजट को अस्वीकार कर सकते थे, किंतु अभी भी बजट का 75% हिस्सा जो था सदस्यों की सहमति के बिना भी पारित किया जा सकता था। इस अधिनियम के तहत भारतीय उच्चायुक्त उच्चायुक्त का पद का सृजन किया गया। अब देखेंगे भारत शासन अधिनियम 1935। तो इस अधिनियम में 14 भाग, 2321 धाराएँ और 10 अनुसूचियां थी। इस अधिनियम के तीन प्रमुख भाग थे, अखिल भारतीय संघ, संघीय व्यवस्था और प्रांतीय स्वायत्तता। इस अधिनियम के अनुसार प्रस्तावित संघ जो था ब्रिटिश भारतीय प्रांतों, मुख्य आयुक्तों के प्रांतों तथा देशी राज्यों को मिलाकर बनाया जाना था, लेकिन संघ के इस प्रस्ताव का क्रियान्वयन नहीं हो सका। केंद्र में समस्त संविधान का केंद्र बिंदु गवर्नर जनरल था। प्रशासन के विषयों को दो भागों में विभक्त किया गया, संरक्षित विषय और हस्तांतरित विषय। संरक्षित विषयों में क्या था? विदेशी मामले, रक्षा, जनजातीय क्षेत्र, धार्मिक मामले आते थे, जिसका प्रशासन गवर्नर जनरल को कार्यकारी पार्षदों की सलाह पर करना था। कार्यकारी परिषद केंद्रीय व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी नहीं होती थी। हस्तांतरित विषयों में वे सभी अन्य विषय शामिल थे जो संरक्षित विषयों में शामिल नहीं किए गए थे। इन विषयों का जो प्रशासन था गवर्नर जनरल को मंत्रियों की सलाह से करना होता था। अभी संघीय विधानमंडल अर्थात व्यवस्थापिका का स्वरूप जो था ये द्विसदनीय था, जिसमें उच्च सदन राज्य परिषद, इसमें एक तिहाई सदस्य जो होते थे प्रत्येक तीन वर्ष के पश्चात चुने जाते थे और इसमें जो अधिकतम सदस्य संख्या थी 260 निर्धारित की गई थी। संघीय सभा का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता था और इसके सदस्यों में 250 प्रांतों के और अधिकाधिक 125 सदस्य जो होते थे ये रियासत के होने चाहिए थे। इस अधिनियम द्वारा प्रांतों को स्वायत्तता दी गई, संघीय न्यायालय की स्थापना की गई, एक केंद्रीय बैंक की स्थापना की गई। इस अधिनियम में विषयों को तीन श्रेणियों में बांटा गया, संघ सूची, राज्य सॉरी संघ सूची, प्रांतीय सूची और समवर्ती सूची, इनमें बांटा गया। और शीर्ष शक्तियों पर जो अंतिम निर्णय था ये गवर्नर जनरल का होता था और इस पर कानून कौन बनाएगा कि ये अंतिम निर्णय गवर्नर जनरल का था कि इस पे कानून कौन बनाएगा। उड़ीसा और सिंध दो नए प्रांत बनाए गए तथा उत्तर पश्चिम प्रांत सीमांत प्रांत को गवर्नर के अधीन रख दिया गया। एक संघीय लोक सेवा आयोग की स्थापना का प्रावधान इसमें किया गया। अब नेक्स्ट है भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947। तो 4 जुलाई 1947 को ब्रिटिश संसद में प्रस्तुत विधेयक शीघ्र ही 18 जुलाई को पारित होने के बाद इस पर शाही हस्ताक्षर हो गए और इसे भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम के नाम से जाना गया। इसके द्वारा भारत और पाकिस्तान पर अंग्रेजी संसद का क्षेत्राधिकार 15 अगस्त 1947 को समाप्त हो गया। 1947 के अधिनियम से भारत का सम्राट जैसे शब्द को हटा दिया गया। साथ ही ब्रिटिश सरकार व भारतीय नरेशों के मध्य हुए अनुबंध, संधि आदि को रद्द कर दिया गया। पाकिस्तान के प्रदेशों सिंध, बलूचिस्तान, उत्तर पश्चिम सीमांत प्रांत, पश्चिमी पंजाब और पूर्वी बंगाल को छोड़कर भारतीय संघ या हिंदुस्तान के सभी प्रदेशों को सम्मिलित करने का प्रावधान भी इस अधिनियम में किया गया। अंततः ब्रिटिश भारत को दो स्वतंत्र डोमिनियन भारत तथा पाकिस्तान में बांट दिया गया, जिसमें भारत का गवर्नर जनरल माउंटबेटन को बनाने का आग्रह किया गया, वहीं पाकिस्तान का प्रथम गवर्नर जनरल मोहम्मद अली जिन्ना को बनाया गया। सी राजगोपालाचारी प्रथम भारतीय थे जिन्होंने स्वाधीन भारत में गवर्नर जनरल का पदभार ग्रहण किया था। अब देखिए ब्रिटिश भारत में पारित विभिन्न अधिनियम और उस समय के गवर्नर जनरल या वायसराय। तो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 जो है वारेन हेस्टिंग के समय पारित हुआ था। पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी वारेन हेस्टिंग के समय ही। सत्रह सौ छियासी का अधिनियम कॉर्नवालिस के समय। चार्टर अधिनियम सत्रह सौ तिरानवे ये सर जॉन शोर के समय। और चार्टर अधिनियम 1813 लॉर्ड मिंटो प्रथम के समय पारित हुआ है। चार्टर अधिनियम 1833 विलियम बेंटिंक के समय पारित हुआ है। और चार्टर अधिनियम अठारह सौ तिरपन डलहौजी के समय पारित हुआ। भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन कैनिंग के समय। भारत परिषद अधिनियम अठारह सौ इकसठ जो है लॉर्ड कैनिंग के समय। और जो भारत भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे ये लैंसडाउन के समय। भारतीय परिषद अधिनियम 1909 लॉर्ड मिंटो द्वितीय के समय। और भारत सरकार अधिनियम 1919 जो है चेम्सफोर्ड के समय। और भारत सरकार अधिनियम 1935 ये विलिंगटन के समय। ओके, और ये जो भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस है ये लॉर्ड माउंटबेटन के समय पारित हुआ। अब देखेंगे आगे प्रशासक के बारे में देखेंगे, ठीक है। ये इसमें गवर्नर जनरल देखेंगे तो सबसे पहले बंगाल के गवर्नर जनरल तो रॉबर्ट क्लाइव सत्रह सौ सत्तावन से साठ के बीच और फिर सत्रह सौ पैंसठ से सड़सठ के बीच रहा। और ये क्लाइव को सत्रह सौ सत्तावन में ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल का गवर्नर नियुक्त किया था। इसके समय में प्लासी का युद्ध, इसी समय सत्रह सौ पैंसठ की इलाहाबाद की संधि हुई और बंगाल में द्वैत शासन की स्थापना की गई। हॉलवेल 1760 में हॉलवेल जो है क्लाइव का स्थानापन्न गवर्नर बना और इसी ने ब्लैक होल घटना की वर्णन किया है। 1756 में जो ब्लैक होल की घटना हुई थी उसका वर्णन। वेंसीटार्ट 1760 से पैंसठ के बीच, इसके समय में ही प्रसिद्ध बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ हुआ और इसमें कंपनी की सेना ने मीर कासिम, अवध के नवाब सिराजुद्दौला तथा बंगाल सॉरी मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय की संयुक्त सेना को पराजित किया था। हैरी वेरलेस्ट ये सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर, क्लाइव के बाद वेरलेस्ट को बंगाल का गवर्नर बनाया गया था। जॉन कार्टियर जो है सत्रह सौ उनहत्तर से बहत्तर के बीच रहा। इसके समय में सत्रह सौ सत्तर में बंगाल में आधुनिक भारत का प्रथम अकाल पड़ा था। वारेन हेस्टिंग सत्रह सौ से चौहत्तर के बीच आया। वारेन हेस्टिंग बंगाल का अंतिम गवर्नर था जिसने बंगाल में लागू द्वैत शासन को समाप्त कर दिया। अब देखेंगे बंगाल के गवर्नर जनरल। सबसे पहले वारेन हेस्टिंग, तो ये सत्रह सौ चौहत्तर से पचासी के बीच रहता है। तो बंगाल का गवर्नर वारेन हेस्टिंग बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल बना। कलकत्ता में एक उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई इस समय तथा कलकत्ता में ही सरकारी टकसाल की स्थापना की गई। इसने सत्रह सौ इक्यासी में कलकत्ता में प्रथम मदरसा स्थापित किया। इसके संरक्षण में चार्ल्स विलिंकन्स ने भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया और सर विलियम जोन्स ने सत्रह सौ चौरासी में the Asiatic Society of Bengal की स्थापना की। देसी रियासतों हेतु इसने घेरे की नीति अपनाई। प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध इसी के समय होता है सत्रह सौ पचहत्तर से बयासी में, और द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो है सत्रह सौ अस्सी से चौरासी के ये हेस्टिंग के शासनकाल में ही लड़ा गया। अब देखेंगे लॉर्ड कॉर्नवालिस सत्रह सौ छियासी से तिरानवे के बीच। तो कॉर्नवालिस को भारतीय सिविल सेवा का जनक माना जाता है। उसने न्यायिक क्षेत्र में शक्ति के पृथक्करण का सिद्धांत दिया तथा कॉर्नवालिस संहिता एवं रेवेन्यू बोर्ड की स्थापना की। इसने कंपनी के कर्मचारियों के व्यक्तिगत व्यापार पर रोक लगा दी। प्रत्येक जिले में पुलिस थाने की स्थापना की। एक दरोगा को इसका इंचार्ज बनाया और इस दृष्टि से देखा जाए तो भारत में पुलिस व्यवस्था का जनक भी इसे ही माना जाता है। कॉर्नवालिस ने बिहार, बंगाल, उड़ीसा आदि क्षेत्रों में भू राजस्व की अस्थायी बंदोबस्त प्रणाली सत्रह सौ तिरानवे में लागू किया। अब देखेंगे सर जॉन शोर सत्रह सौ तिरानवे से अंठानवे के बीच, निजाम तथा मराठों के बीच खुर्दा का युद्ध सत्रह सौ पंचानवे में इसी के समय में होता है। किसके बीच? निजाम और मराठे के बीच। इसने देसी राज्यों के प्रति अहस्तक्षेप की नीति अपनाई। ब्लेजली देखेंगे सत्रह सौ अंठानवे से अठारह सौ पाँच के बीच। इसी के समय कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की गई। यह स्वयं को बंगाल का शेर कहता था। इसने भारतीय प्रेस पर प्रथम सेंसरशिप लागू किया था। सर जॉर्ज वार्लो ये 1805 से 7 के बीच रहा। इसके समय में 1806 में लाहौर का सिपाही विद्रोह हुआ। लॉर्ड मिंटो प्रथम 1807 से 13 के बीच। इसके कार्यकाल में 1813 ईस्वी का चार्टर एक्ट पारित हुआ तथा महाराजा रंजीत सिंह के साथ प्रसिद्ध अमृतसर की संधि 1809 में लॉर्ड मिंटो प्रथम के समय हुआ। हेस्टिंग देखेंगे 1823 से ते, ते, सॉरी 1813 से 23 के बीच। इसके समय में अंग्रेजों एवं गोरखों के बीच सुगौली की संधि 1816 में आंग्ल नेपाल युद्ध समाप्त होने पे हुआ था। इसके समय में पिंडारियों का दमन हुआ। पिंडारियों के प्रमुख नेता वासिल मुहम्मद चीतू एवं करीम खान थे। लॉर्ड हेस्टिंग ने 1818 में पेशवा का पद समाप्त कर मराठा शक्ति को अंतिम रूप से नष्ट कर दिया। इसने प्रेस पर लगे प्रतिबंध को समाप्त कर प्रेस के मार्गदर्शन हेतु नियम बनाए। इसी के समय 1822 में बंगाल में काश्तकारी अधिनियम लागू हुआ। एमहर्स्ट देखते हैं, लॉर्ड एमहर्स्ट 1823 से 28 के बीच। इसके समय में प्रथम आंग्ल वर्मा युद्ध 1824 से 26 होता है और 1826 में इन दोनों के बीच यांडबू की संधि होती है। 1824 में बैरकपुर, ठीक है, बैरकपुर सैन्य छावनी में विद्रोह इसके शासनकाल में की प्रमुख घटना है। अब देखेंगे भारत के गवर्नर जनरल, तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक 1828 से 33 के बीच और 1833 से 35 के बीच, तो भारत का ये प्रथम गवर्नर जनरल बना। लॉर्ड विलियम बेंटिंक राजा राम मोहन राय के सहयोग से अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा के खिलाफ कानून बनाकर धारा 17 के द्वारा विधवाओं का सती होना अवैध घोषित कर दिया। कर्नल स्लीमन की सहायता से ठगी प्रथा को समाप्त कर दिया। शिशु एवं बालिका हत्या पर भी प्रतिबंध लगाया तथा नर बलि की प्रथा को भी बंद करा दिया। आगरा प्रेसिडेंसी का अठारह सौ चौंतीस, चौंतीस में निर्माण, निर्माण हुआ। 1835 का शिक्षा संबंधी मैकाले प्रस्ताव, शिक्षा सुधार तथा अंग्रेजी भाषा को उच्च शिक्षा का माध्यम बनाए जाने की घोषणा की। इसके शासनकाल में सरकारी सेवाओं में भेदभाव को समाप्त करने की घोषणा हुई। सभी न्यायालयों में फारसी के स्थान पर स्थानीय भाषाओं के प्रयोग की अनुमति दी गई तथा भारतीयों को भी उत्तरदायी पदों पर नियुक्त किया गया। अब देखेंगे चार्ल्स मेटकॉफ 1835 से 36 के बीच। चार्ल्स मेटकॉफ ने समाचार पत्रों से प्रतिबंध हटा दिया और जिसके कारण इसे भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है। लॉर्ड ऑकलैंड 1836 से 42, इसने ग्रैंड ट्रंक रोड की मरम्मत करवाई। इसी समय प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध अठारह सौ उनतालीस से 42 के बीच होता है और 1838 में ईस्ट इंडिया कंपनी महाराजा रणजीत सिंह एवं अफगान शासक शाह शुजा के मध्य त्रिदलीय संधि होती है। कब? ऑकलैंड के समय। एलनबरो 1842 से 44। इसने अगस्त 1843 में सिंध का अंग्रेजी राज्य में विलय कर दिया। इसमें चार्ल्स नेपियर ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अठारह के एक्ट फाइव के द्वारा दास प्रथा उन्मूलन कानून को लागू किया गया। इसने कुशल अकर्मण्यता की नीति का पालन किया। लॉर्ड हार्डिंग प्रथम 1844 से 48, तो हार्डिंग के समय प्रथम आंग्ल सिख युद्ध होता है 1845 से 46 एवं लाहौर पर अंग्रेजों का अधिकार हो जाता है। अब डलहौजी देखेंगे 1848 से छप्पन, इसके शासनकाल में द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध होता है 1848 से उनचास और इसने अठारह सौ उनचास में पंजाब का अंग्रेजी राज में विलय कर दिया। द्वितीय आंग्ल वर्मा युद्ध अठारह सौ इक्यावन से बावन में शुरू हुआ और अठारह सौ बावन में लोअर बर्मा एवं पीगू को अंग्रेजी राज में मिला लिया गया। डलहौजी ने 1850 में सिक्किम पर अधिकार कर लिया। लॉर्ड डलहौजी ने व्यापक सिद्धांत के तहत भारत के कई देशी राज्यों को ब्रिटिश साम्राज्य में शामिल कर लिया। इसने कर रहित जागीरों का पता लगाने और उसे वापस लेने के लिए अठारह सौ बावन में इनाम कमीशन की स्थापना की। डलहौजी ने अठारह सौ छप्पन में अवध के नवाब वाजिद अली शाह पर कुशासन का आरोप लगाकर अवध को अंग्रेजी राज्य में मिला लिया। भारत में पहली बार 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को बम्बई से थाने के बीच 34 किलोमीटर रेल चलाई गई। अठारह सौ चौवन में भारत में पहली बार डाक टिकट का प्रचलन प्रारंभ हुआ। अठारह सौ तिरपन में कलकत्ता से आगरा के बीच पहली बार बिजली से संचालित तार सेवा की शुरुआत हुई। शिक्षा संबंधी सुधारों में अठारह सौ चौवन में वुड डिस्पैच नीति लागू की गई, जिसके तहत प्रत्येक प्रदेश में एक शिक्षा निदेशक की नियुक्ति हुई। सेना का मुख्यालय शिमला में स्थापित किया गया तथा उसे अंग्रेजी साम्राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी बनाया। इसके समय में स्वतंत्र विभाग के रूप में लोक निर्माण विभाग की स्थापना की गई। अब भारत के वायसराय देखेंगे। लॉर्ड कैनिंग 1856 से बासठ के बीच। लॉर्ड कैनिंग 1856 से अंठावन तक भारत का गवर्नर जनरल था और इसी के समय अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह होता है और वह भारत का अंतिम गवर्नर जनरल तथा प्रथम वायसराय भी था। इसी के समय अठारह सौ छप्पन में विधवा पुनर्विवाह अधिनियम लागू हुआ। अठारह सौ सत्तावन में बम्बई, मद्रास और कोलकाता में एक एक विश्वविद्यालय की स्थापना हुई। भारतीय दंड संहिता 1860 तथा फौजदारी विधि संहिता का निर्माण इसी के समय हुआ। 1861 का भारतीय परिषद अधिनियम एवं भारतीय उच्च न्यायालय अधिनियम के तहत कलकत्ता, बम्बई, मद्रास में एक एक उच्च न्यायालय की स्थापना की गई। भारत में पहली बार आयकर लगाया गया। भारतीय दंड संहिता की स्थापना 1861 में इसी के समय हुई। अब लॉर्ड एल्गिन प्रथम अठारह से तिरसठ, इसके समय में वहाबी आंदोलन का दमन किया गया और इसकी मृत्यु अठारह में पंजाब में हो गई। सर जॉन लॉरेंस अठारह से उनहत्तर, तो इसके काल में अठारह में उड़ीसा, अठारह सौ अड़सठ उनहत्तर में राजपूताना तथा बुंदेलखंड में भीषण अकाल पड़ा। वायसराय ने हेनरी कैंपबेल के नेतृत्व में एक अकाल आयोग का गठन किया। अठारह में इसने भारत एवं यूरोप के बीच प्रथम समुद्री टेलीग्राम सेवा शुरू करवाई। अब लॉर्ड मेयो देखेंगे अठारह सौ उनहत्तर से बहत्तर के बीच। भारत में वित्तीय विकेंद्रीकरण का जनक लॉर्ड मेयो को माना जाता है। अठारह सौ बहत्तर में भारत में प्रथम जनगणना इसी के समय हुई और इसने अठारह सौ बहत्तर में कृषि विभाग की स्थापना करवाई। अठारह सौ बहत्तर में राजकुमारों के अध्ययन के लिए प्रसिद्ध मेयो कॉलेज की स्थापना अजमेर में की गई। लॉर्ड मेयो की हत्या उसके कार्यकाल के दौरान एक अफगान द्वारा अंडमान में कर दी गई। नॉर्थ बुक देखते हैं तो अठारह सौ बहत्तर से छिहत्तर, इसके समय में अठारह सौ बहत्तर में नेटिव मैरिज एक्ट पारित हुआ, जिसके तहत अंतर्जातीय विवाह को मान्यता दी गई। पंजाब में कूका विद्रोह इसी का दमन इसी के काल में हुआ। 1875 में प्रिंस ऑफ वेल्स का भारत आगमन हुआ। लॉर्ड लिटन 1876 से 80 के बीच। लॉर्ड लिटन एक प्रसिद्ध उपन्यासकार एवं साहित्यकार था। साहित्य जगत में इसे ओवन मेरिडिथ के नाम से जाना जाता है। इसके काल में बम्बई, मद्रास, हैदराबाद, मध्य भारत, पंजाब में भयानक अकाल पड़ा और इसने रिचर्ड एस्ट्रेजी की अध्यक्षता में एक अकाल आयोग का गठन किया 1878 में। लिटन ने 1877 में दिल्ली में एक भव्य दरबार का आयोजन किया, जिसमें महारानी विक्टोरिया को कौस कैसर ए हिंद, ठीक है, कैसर ए हिंद की उपाधि दी गई। इसने भारतीय सिविल सेवा में शामिल होने वाले भारतीयों की आयु जो है 21 से घटाकर 19 वर्ष कर दी और अलीगढ़ में एक मुस्लिम एंग्लो प्राच्य महाविद्यालय की स्थापना की। लॉर्ड लिटन के समय 1878 में ये वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट भारतीय शस्त्र अधिनियम पारित किया गया। इस दौरान द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध अठारह से 80 के बीच हुआ। लॉर्ड रिपन अब देखेंगे 1880 से चौरासी। रिपन के समय 1881 में सर्वप्रथम नियमित जनगणना करवाई गई। श्रम सुधार हेतु 1881 में प्रथम कारखाना अधिनियम भी लाया गया। रिपन ने सर्वप्रथम समाचार पत्रों की स्वतंत्रता को बहाल करते हुए अठारह में वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट को समाप्त कर दिया और सिविल सेवा में प्रवेश की आयु को 19 से बढ़ाकर 21 वर्ष कर दिया। स्थानीय स्वशासन की शुरुआत लॉर्ड रिपन के काल में ही हुआ था अठारह में। उसने शैक्षिक सुधारों के अंतर्गत अठारह में विलियम हंटर की अध्यक्षता में एक शिक्षा आयोग की शुरुआत गठन किया। इसके समय में इल्बर्ट विधेयक प्रस्तुत किया गया, लेकिन यूरोपवासियों के प्रबल विरोध के कारण इसे वापस लेना पड़ा। अंग्रेजों द्वारा इस विधेयक के विरोध में किए गए विद्रोह को श्वेत विद्रोह के नाम से जाना जाता है। फ्लोरेंस नाइटिंगेल ने रिपन को भारत के उद्धारक की उपाधि दी है। लॉर्ड डफरिन देखेंगे, इसके समय में तृतीय आंग्ल वर्मा युद्ध होता है 1885 से 88 के बीच। इसमें वर्मा को पराजित कर अंतिम रूप से ये ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया। 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना होती है। बंगाल कृषक अधिनियम, अवध कृषक अधिनियम, पंजाब कृषक अधिनियम पारित किए गए। अब लॉर्ड लैंसडाउन 1888 से चौरानवे के बीच ये रहा। इसके समय में भारत और पाकिस्तान के मध्य सीमा रेखा डुरंड डुरंड रेखा का निर्धारण हुआ। अठारह सौ इक्यानवे का एज ऑफ कंसेंट एक्ट जो है इसके समय पारित हुआ, जिसमें लड़कियों की जो विवाह की उम्र थी ये 12 वर्ष कर दी गई। अठारह सौ तिरानवे में अफीम आयोग का गठन किया गया। लॉर्ड एल्गिन द्वितीय अठारह सौ चौरानवे से निन्यानवे। भारत को तलवार के बल पे विजित किया गया है और तलवार के बल पर ही इसकी रक्षा की जाएगी। ये कथन किसका है? लॉर्ड एल्गिन द्वितीय का है। इसके शासनकाल में अठारह सौ छियानवे संतानवे के दौरान उत्तर प्रदेश, बिहार, पंजाब, मध्य प्रदेश में भयंकर अकाल पड़ा। इसने लॉयल कमीशन अकाल आयोग का गठन किया। अठारह सौ पंचानवे में भारतीय व्यय की जांच हेतु वेल्बी आयोग का गठन किया गया। भारतीय व्यय की जांच हेतु। अब देखते हैं लॉर्ड कर्जन 1899 से 1905। लॉर्ड कर्जन ने 1901 में एक सिंचाई आयोग तथा 1902 में सर डब्ल्यू फ्रेजर की अध्यक्षता में पुलिस आयोग का गठन किया। इसने सैन्य अधिकारियों के परीक्षण के प्रशिक्षण के लिए क्वेटा में, ठीक है, क्वेटा में एक कॉलेज की स्थापना किया। 1902 में ही सर थॉमस रैले की अध्यक्षता में विश्वविद्यालय आयोग का गठन किया गया। इसने 1900 में सर एंटनी मैकडोनल्ड की अध्यक्षता में अकाल आयोग का गठन किया। 1904 में भारतीय विश्वविद्यालय सुधार अधिनियम पास किया गया। कर्जन ने 1904 में ऐतिहासिक इमारतों की सुरक्षा एवं मरम्मत के लिए भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग की स्थापना की। इसके समय में ही कलकत्ता में विक्टोरिया मेमोरियल हॉल का निर्माण हुआ। 1904 में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट पारित करके सरकारी नियंत्रण और बढ़ाया गया। 1905 में रेलवे बोर्ड का गठन किया गया। कर्जन के समय ही 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल का विभाजन प्रभावी हुआ, जिसे बंगाल में शोक दिवस के रूप में मनाया गया। कर्जन द्वारा इंपीरियल कैडेट कॉर्प्स की स्थापना की गई। अब नेक्स्ट देखेंगे लॉर्ड मिंटो द्वितीय पाँच से 1905 से 10। 1906 में ढाका में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई। 1908 में समाचार पत्र अधिनियम तथा 1909 में मार्ले मिंटो मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम पारित किया गया। राजेंद्र प्रसाद ने लॉर्ड मिंटो को पाकिस्तान का जन्मदाता माना है। 1909 में मदन लाल ढींगरा को कर्जन वाइली की हत्या के जुर्म में फांसी दे दी गई। अब लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय 1910 से 16, इसके समय में 12 दिसंबर 1911 को ब्रिटेन के सम्राट जॉर्ज पंचम पंचम का भारत आगमन होता है। 1911 में बंगाल विभाजन को रद्द करते हुए भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरित कर गई और 1912 में दिल्ली को राजधानी बनाया गया। लॉर्ड हार्डिंग पर 23 दिसंबर 1912 को दिल्ली प्रवेश के समय बम फेंका गया था। लॉर्ड चेम्सफोर्ड 1916 से 21, एसपी सिन्हा गवर्नर बनने वाले प्रथम भारतीय थे इसके समय, जिसकी नियुक्ति बिहार के गवर्नर के पद पर हुई थी। अप्रैल 1919 में रॉलेट एक्ट को लागू किया गया। 1919 में मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम पारित हुआ, जिसके तहत प्रांतों में द्वैध शासन की स्थापना की गई एवं भारतीय विधानमंडल को बजट संबंधी अधिकार दिया गया। लॉर्ड रीडिंग के समय 1921 से 26 यह एकमात्र यहूदी वायसराय था। लॉर्ड रीडिंग के समय में ही 1 नवंबर 2000 सॉरी 1921 को प्रिंस ऑफ वेल्स का भारत आगमन हुआ था और इस दिन संपूर्ण भारत में हड़ताल का आयोजन किया गया था। इसने 1922 में आईसीएस की परीक्षा इलाहाबाद एवं लंदन दोनों जगह कराने का निर्णय लिया। लॉर्ड इरविन 1926 से 31 इसके समय में देसी रियासतों के संबंध में 1927 में हार्डोंग बटलर की अध्यक्षता में बटलर समिति का गठन किया गया। दिसंबर 1927 में all India state people conference का आयोजन किया गया। इसके ही शासनकाल में साइमन कमीशन का भारत आगमन हुआ। 1930 में शारदा एक्ट लागू हुआ, जिसमें लड़कियों के विवाह की न्यूनतम उम्र 14 एवं लड़कों की 18 वर्ष कर दी गई। लॉर्ड विलिंगटन 1931 से 36, 1934 में इसके शासनकाल में के दौरान बिहार में भयंकर भूकंप आया था। विलिंगटन ने 1915 में कांग्रेस के बम्बई अधिवेशन में हिस्सा लिया और उस समय वह गवर्नर था। 1932 में पूना पैक्ट व तृतीय गोलमेज सम्मेलन आयोजित हुआ। लिनलिथगो 1936 से 44, इसके समय में द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनतालीस से 45 के बीच होता है और 1940 का अगस्त प्रस्ताव इसी के द्वारा लाया गया था, जिसके विरुद्ध में व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू किया गया था। क्रिप्स मिशन 1942 का आगमन, भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत इसके शासनकाल की प्रमुख घटना है। लॉर्ड वेवेल 1944 से 47, तो इसके समय में राजनीतिक समाधान के लिए शिमला सम्मेलन 1945 का आयोजन किया गया। 1946 में कैबिनेट मिशन का भारत आगमन हुआ। इसके समय में शाही नौसैनिकों का विद्रोह 1946 में हुआ। ब्रिटिश प्रधानमंत्री क्लीमेंट एटली ने भारत को स्वतंत्र कराने की घोषणा करी। लॉर्ड माउंटबेटन उन्नीस सौ सैंतालीस से 48, तो यह ब्रिटिश भारत का अंतिम एवं स्वतंत्र भारत का प्रथम वायसराय था और इसके शासनकाल में भारत का विभाजन हुआ और भारत और पाकिस्तान नामक दो स्वतंत्र राष्ट्रों की घोषणा की गई। तो नोट, स्वतंत्र भारत के प्रथम एवं अंतिम भारतीय वायसराय चक्रवर्ती राजगोपालाचारी थे। तो इस तरह देखिए ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया और इससे संबंधित जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और स्मरणीय तथ्य थे इसको एक अलग वीडियो में पहले ही अपलोड किया जा चुका है, तो आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं, दो तीन दिन पहले ही अपलोड किया जा चुका है। तो देखते हैं नेक्स्ट चैप्टर है ब्रिटिश कंपनी द्वारा भारत विजय। तो सबसे पहले इसमें हम लोग नवीन स्वायत्त राज्य देखेंगे, जो 18वीं शताब्दी में नवीन स्वायत्त राज्य बना था उसके बारे में। हैदराबाद के संस्थापक निजामुल मुल्क था, इसका चिनक्लीज खान भी नाम था। अवध का सादत खान, भरतपुर का चूड़ामन और बदन सिंह, कर्नाटक का सादुल्ला खान था, बंगाल का मुर्शिद कुली खान और मैसूर का हैदर अली, जयपुर का जयसिंह, रुहेलखंड का मोहम्मद खान बंगस। तो अब हम लोग इन सब राज्यों को एक एक करके देखेंगे।
कि ब्रिटिश कंपनी ने कैसे इन पे विजय पाया। तो सबसे पहले बंगाल है। 18वीं शताब्दी में नवीन स्वायत्त राज्य में सबसे पहले बंगाल देखेंगे। मुगल बादशाह फर्रुख सियर ने ये 1717 ईस्वी में मुर्शिद कुली खान को बंगाल का सूबेदार नियुक्त किया, जिसने आगे चलकर मुगल साम्राज्य की कमजोरी का लाभ उठाकर स्वतंत्र बंगाल राज्य की नींव डाली। इसी समय 1717 में मुगल शासक फर्रुख सियर ने एक फरमान द्वारा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल में व्यापार करने की रियायत दे दी। इस फरमान के द्वारा बंगाल में तीन हजार तीन हजार रुपये वार्षिक कर अदा करने पर कंपनी के समस्त व्यापार की सीमा शुल्क से मुक्त कर दिया। अलीवर्दी खान 1740 से छप्पन के बीच आया। इसने सरफराज खान को गिरिया के युद्ध में पराजित कर नवाब बनाया, बना था। यह एक योग्य प्रशासक था जिसने अंग्रेजों को, को कलकत्ता में और फ्रांसीसियों को चंद्रनगर में किलेबंदी नहीं करने दिया। इसने अंग्रेजों की तुलना मधुमक्खी के छत्ते से की थी। 1756 में सिराजुद्दौला बंगाल का नवाब बना। इस समय की ब्लैक होल घटना जो जो ये 20 जून 1756 में घटी थी, ये प्रमुख घटना है। सिराजुद्दौला उस समय बंगाल का नवाब था। इस घटना में सिराजुद्दौला ने बंदी बनाए 146 अंग्रेजों, जिसमें स्त्रियां और बच्चे भी सम्मिलित थे, को कमरे में बंद कर दिया था। लेकिन 23 जून 1756 की जब सुबह इस कोठरी को खोला गया तो इसमें मात्र 23 अंग्रेज ही जीवित बचे थे। 23 जून सत्रह को मुर्शिदाबाद के दक्षिण में नदिया जिले के प्लासी नामक स्थान पर युद्ध होता है, जिसमें नवाब सिराजुद्दौला की सेना की पराजय होती है और कंपनी की जीत होती है। तो ये प्लासी का युद्ध होता है। अब मीर जाफर सत्रह सौ सत्तावन से साठ के बीच था, तो इसको प्लासी की सफलता के बाद अंग्रेजों ने बंगाल का नवाब बना दिया। प्रशासनिक अव्यवस्था तथा राज्यकोष रिक्त होने के कारण अंग्रेजों की आवश्यकताओं को पूर्ति नहीं हो पा रही थी, अतः वह किसी अन्य कठपुतली नवाब को बैठाना चाह रहे थे। तो इन्होंने फिर मीर कासिम को 1760 से तिरसठ तक रहा, मीर कासिम को बैठाया। तो मीर जाफर के बाद बंगाल का नवाब कौन बना? मीर कासिम। इसका उसका कासिम का मानना था कि आज़ादी बनाए रखने के लिए भरा हुआ खजाना और कुशल सेना की आवश्यकता पड़ती है। मीर कासिम ने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित कर ली। मुंगेर में तोपों और तोड़दार बंदूकों को बनाने की व्यवस्था थी। सेना के आधुनिकीकरण के लिए एक जर्मन अधिकारी वाल्टर रिनहार्ड की नियुक्ति की गई और यह समरू के नाम से प्रसिद्ध था। मीर कासिम ने कंपनी को वर्धमान, मिदनापुर, चटगांव के क्षेत्र दे दिए। उसने अंग्रेजों द्वारा दस्तकों के दुरुपयोग को रोकने के लिए सत्रह सौ बासठ में एक निर्णय लिया। नवाब ने आंतरिक व्यापार पर लगे सभी करों को समाप्त कर दिया मीर कासिम ने। फलतः अंग्रेजों के जो विशेषाधिकार थे ये समाप्त हो गए। बक्सर का युद्ध 22 अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को होता है। इसमें तीनों सहयोगियों मीर कासिम, शुजाउद्दौला, शाह आलम द्वितीय की अंग्रेजों सेना से इनकी पराजय हुई। मीर कासिम की मृत्यु 1777 में दिल्ली में हो जाती है। तो अब देखेंगे बंगाल के नवाब और उनका कार्यकाल। तो सबसे पहले मुर्शिद कुली खान 1717 से 27 के बीच, सुजाउद्दीन 1727 से उनतालीस के बीच, सरफराज खान सत्रह सौ उनतालीस से 40 के बीच रहा, अलीवर्दी खान, अलीवर्दी जो है 1740 से छप्पन के बीच रहा, सिराजुद्दौला सत्रह सौ छप्पन से सत्तावन के बीच, मीर जाफर बनता है तो ये सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ साठ के बीच रहा, मीर कासिम सत्रह सौ साठ से तिरसठ के बीच और फिर से मीर जाफर बनेगा सत्रह सौ तिरसठ से पैंसठ के बीच, नजमुद्दौला सत्रह सौ पैंसठ से छियासठ के बीच, सैफुद्दौला जो है सत्रह सौ छियासठ से सत्रह सौ सत्तर के बीच, फिर उसके बाद मुबारकुद्दौला सत्रह सौ सत्तर से पचहत्तर के बीच बनता है। अब इलाहाबाद की जो प्रथम संधि होती है 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ में, इसको देखते हैं। तो संधिकर्ता मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय, बंगाल के नवाब नजमुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव, ये सभी थे संधिकर्ता। मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय ने कंपनी को बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी दे दी। कंपनी ने अवध के नवाब शुजाउद्दौला से कड़ा और इलाहाबाद के जिले लेकर मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय को दे दिया। इस संधि द्वारा कंपनी को उत्तरी सरकार उड़ीसा की जागीर मिली। मुगल सम्राट को 26 लाख रुपए प्रतिवर्ष पेंशन के रूप में दिए गए। अब इलाहाबाद की दूसरी संधि भी होती है, ये 16 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ को होती है। संधिकर्ता अवध के नवाब शुजाउद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव है। कंपनी को 50 लाख रुपए तथा चुनार का दुर्ग अवध से प्राप्त होता है। इलाहाबाद और कड़ा को छोड़कर अवध का शेष क्षेत्र जो है नवाब को वापस कर दिया गया। कंपनी द्वारा नवाब के खर्च पर एक अंग्रेजी सेना अवध में रखी गई। कंपनी को अवध में कर मुक्त व्यापार करने की सुविधा प्राप्त हो गई।
वाराणसी गाजीपुर के क्षेत्र में अंग्रेजों के संरक्षण में राजा बलवंत सिंह को अधिकार दिया गया। अब देखेंगे बंगाल में द्वैत शासन 1765 से बहत्तर तक था ये। तो द्वैत शासन का जनक लियो कार्टिस था। इस प्रणाली के तहत नवाब ने कंपनी को निजामत सौंप दी, जिससे कंपनी को पुलिस और न्यायिक शक्तियों पर पूर्ण नियंत्रण मिल गया। कंपनी को बादशाह से दीवानी मिली, जिससे कंपनी को सीधे ही राजस्व वसूलने का अधिकार मिल गया। मोहम्मद रजा खान को बंगाल का नवाब सूबेदार तथा नायब दीवान नियुक्त किया गया मोहम्मद रजा खान को, और सिताब राय को बिहार का नायब सूबेदार तथा नायब दीवान नियुक्त किया गया। अब देखेंगे बंगाल हो गया मैसूर। 1565 में तालीकोटा के युद्ध के बाद वेंकट द्वितीय के समय मैसूर में वाडियार राजवंश की स्थापना होती है और इस वंश का अंतिम शासक चिक्का कृष्णराज नाम का शासक था। मैसूर के शासन की वास्तविक जो बागडोर थी, ये नाम मात्र का शासक था। इसकी जो वास्तविक बागडोर थी, दो मंत्री नंज नंजराज और देवराज के हाथों में थी। इसी समय हैदर अली अपनी योग्यता के बल पर मैसूर की सेना में घुड़सवार सैनिक के रूप में भर्ती होता है, जो एक दिन मैसूर राज्य का स्वामी बन बैठता है। 1755 में हैदर को डिंडीगुल के किले का फौजदार नियुक्त किया गया 1755 में, ठीक है। हैदर ने फ्रांसीसियों से अच्छे संबंध स्थापित किए। ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने वाणिज्यिक हितों की पूर्ति के लिए प्रत्यक्ष रूप से हस्तक्षेप की नीति का अनुसरण किया। परिणामतः क्या हुआ? आंग्ल मैसूर युद्ध लड़ा गया। टीपू सुल्तान के बारे में देखेंगे। हैदर अली की मृत्यु के बाद उसका पुत्र सत्रह सौ बयासी में मैसूर का शासक बनता है। टीपू ने सत्रह सौ सतासी ईस्वी में बादशाह की उपाधि धारण की। टीपू ने आधुनिक कैलेंडर को लागू किया। सिक्का ढलाई की नई तकनीक के साथ साथ नाप तौल के आधुनिक पैमाने अपनाए। फ्रांसीसी क्रांति के बाद उसने अपनी राजधानी श्रीरंगपट्टनम में जैकोबिन क्लब बनवाया एवं उसका जो सदस्य था उसका सदस्य बना और नागरिक टीपू कहलाया। राजधानी में स्वतंत्रता का वृक्ष लगवाया। ये सभी टीपू सुल्तान ने। टीपू ने अरब, अफगानिस्तान, फ्रांस, तुर्की, कुस्तुनतुनिया, मॉरिशस आदि जगहों पर अपने दूत भी भेजे। हिंदुओं को उच्च पदों पर नियुक्त किया। पुरनिया एवं कृष्णराव उसके दो प्रमुख हिंदू मंत्री थे।
श्रृंगेरी के मंदिर जो था उसकी मरम्मत के लिए धन उपलब्ध कराया। यह इसकी धर्म सहिष्णुता का उदाहरण है। धर्म सहिष्णुता का उदाहरण इससे मिलता है। अब देखेंगे आंग्ल मैसूर युद्ध के बारे में। अब देखेंगे आंग्ल मैसूर युद्ध। तो प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध जो है सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर के बीच होता है और इस समय गवर्नर जनरल वेंसीटार्ट था। हैदर अली से विवश होकर अंग्रेजों ने 4 अप्रैल सत्रह सौ उनहत्तर में मद्रास की संधि कर ली। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध 1780 से चौरासी के बीच होता है। इसके समय में गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग था। आयरकूट के नेतृत्व में अंग्रेजी सेना के द्वारा पोर्टोनोवा के युद्ध हैदर अली इसमें पराजित हुआ और 7 दिसंबर सत्रह सौ बयासी को इसकी मृत्यु हो जाती है। इसके बाद टीपू और अंग्रेजों के बीच मंगलोर की संधि हुई। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध 1790 से बानवे में हुआ। इसके समय गवर्नर जनरल जो था कॉर्नवालिस था। निजाम, मराठे और अंग्रेजों का त्रिगुट ये था। श्रीनगर श्री सॉरी श्रीरंगपट्टनम के निकट हुए युद्ध के बाद मार्च सत्रह सौ बानवे में टीपू को श्रीरंगपट्टनम की अपमानजनक संधि करनी पड़ती है। टीपू को आधा राज्य तीन करोड़ रुपए युद्ध क्षति के रूप में देने पड़ते हैं। चतुर्थ आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ निन्यानवे में हुआ था। इस समय गवर्नर जनरल लॉर्ड वेलेजली था और वेलेजली ने टीपू पर निजाम, मराठों और फ्रांसीसियों से मिलकर षड्यंत्र का आरोप लगाकर युद्ध आरंभ करता है। चार मई चार मई सत्रह सौ निन्यानवे को अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम पर अधिकार कर लिया। टीपू युद्ध में वीरगति को प्राप्त हुआ। तत्पश्चात अंग्रेजों ने मैसूर की गद्दी पर वाडियार वंश के एक दो वर्षीय बालक कृष्ण राज को बैठाकर राज्य को अपने संरक्षण में ले लेता है और सहायक संधि थोप दी जाती है। युद्ध के बाद वेलेजली ने कहा, अब पूरब का राज्य हमारे कदमों में है। नेक्स्ट देखते हैं मराठा। शिवाजी के बाद पेशवाओं के नेतृत्व में मराठा शक्ति का विकास अनवरत रूप से होता है। अठारहवीं शताब्दी में तीन पेशवाओं अठारहवीं शताब्दी में तीन पेशवाओं बालाजी विश्वनाथ, बाजीराव प्रथम, बालाजी बाजीराव या नाना साहब ने मराठा शक्ति के विकास में अभूतपूर्व योगदान दिया। तो इन तीन पेशवाओं ने मराठा शक्ति के विकास में अभूतपूर्ण योगदान दिया है और इनके बारे में अब देखते हैं। बालाजी विश्वनाथ 1713 से 20। शिवाजी के बाद हुए उत्तराधिकार के युद्ध में उन्होंने ताराबाई के विरुद्ध साहू को सहायता दी। साहू ने 1713 में विश्वनाथ को पेशवा की पदवी दी।
इस समय मराठा साम्राज्य के दो केंद्र थे, कोल्हापुर और सतारा। बालाजी विश्वनाथ की मुख्य सफलता 1719 में मुगल बादशाह की ओर से सैयद बंधुओं से की गई संधि थी। रिचर्ड टेम्पल ने इस संधि को मराठों का मैग्ना कार्टा कहा है। नेक्स्ट है बाजीराव प्रथम। ये 1720 से 40 के बीच था। 1720 ईस्वी में बालाजी विश्वनाथ की मृत्यु के बाद उसका पुत्र बाजीराव प्रथम महज 20 वर्ष की उम्र में पेशवा बनता है और बाजीराव प्रथम ने हिंदू पदशाही पद पादशाही के आदर्श को और भी लोकप्रिय बनाया। मुगल साम्राज्य के प्रति अपनी नीति की घोषणा करते हुए उसने कहा, हमें इस जर्जर वृक्ष के तने पर प्रहार करना चाहिए, शाखाएं तो स्वयं ही गिर जाएंगी। बाजीराव ने 7 मार्च 1725 को पालखेड़ा के समीप निजाम को पराजित किया तथा उससे मूंगी सिवा गांव की संधि की। शंभू जी का षड्यंत्र असफल होने के बाद उसने वारणा की संधि से साहू की अधीनता स्वीकार कर ली और उसने सालसेट एवं बेसिन पर भी अधिकार कर लिया। बाजीराव की मृत्यु 1740 में हो जाती है। शिवाजी के बाद बाजीराव गुरिल्ला युद्ध के सबसे बड़े प्रतिपादक थे, इसलिए उन्हें लड़ाकू पेशवा भी कहा जाता है। बालाजी बाजीराव 1740 से इकसठ। पेशवा बाजीराव की मृत्यु के बाद उसका पुत्र, उनका पुत्र था, पुत्र बालाजी बाजीराव थे, जो नाना साहब के नाम से प्रसिद्ध थे और ये गद्दी पर बैठते हैं। 1750 में बालाजी बाजीराव ने मराठा शासक राजा राम द्वितीय से संगोला समझौता करके राज्य के संपूर्ण अधिकार अपने हाथों में ले लिया। अब मराठा छत्रपति केवल नाम मात्र के राजा रह गए थे। पानीपत का तृतीय युद्ध 14 जनवरी 1761 मराठों और अफगानिस्तान के शासक अहमद शाह अब्दाली के मध्य हुआ। इस युद्ध में अहमद शाह अब्दाली विजित हुआ और मराठे जो हैं पराजित हुए। इब्राहिम खान गार्दी का भारी तोपखाना इस युद्ध में उपयोगी सिद्ध नहीं हुआ, जबकि अब्दाली की ऊँटों पर रखी घूमने वाली तोपों ने मराठों का सर्वनाश कर दिया। पानीपत के तृतीय युद्ध के प्रत्यक्षदर्शी काशीराज पंडित के शब्दों में पानीपत का तृतीय युद्ध मराठों के लिए प्रलयकारी सिद्ध हुआ। अब आंग्ल मराठा संबंध 1772 में पेशवा माधवराव प्रथम की मृत्यु के बाद के साथ ही मराठों में गृह कलह शुरू हो जाता है। इस परिस्थिति में घबरा कर जो रघुनाथ राव था अंग्रेजों की शरण में चला जाता है। 1775 को बम्बई की सरकार ने रघुनाथ राव के साथ सूरत की संधि की, परंतु कलकत्ता काउंसिल ने सूरत की संधि को अनुचित बताते हुए मार्च 1776 में पुरंदर की नई संधि की।
बम्बई की सरकार ने पुरंदर की संधि का विरोध किया और मराठों के विरुद्ध संघर्ष छेड़ दिया। यह संघर्ष लगभग सात वर्षों तक चला। अंत में दोनों पक्षों के मध्य 1722 में सालबाई की संधि से युद्ध समाप्त हो गया और इस संधि ने अंग्रेजी कंपनी को 20 वर्षों की शांति प्रदान की। अब द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध 1803 से 6 के बीच होता है। मराठा राजनीति के चाणक्य के नाम से प्रसिद्ध नाना फडणवीस की 1800 में मृत्यु हो जाती है। इसके बाद पूना दरबार षड्यंत्रों का केंद्र बन गया था। 1801 में पेशवा बाजीराव द्वितीय ने जसवंत राव होलकर के भाई बिट्ठू जी की हत्या कर दी, जिससे क्रोधित होकर होलकर ने पूना पर आक्रमण कर पेशवा और सिंधिया की संयुक्त सेना को पराजित कर दिया। बाजीराव द्वितीय ने भागकर बेसिन में शरण ली। 31 दिसंबर 1802 को बाजीराव द्वितीय एवं अंग्रेजों के मध्य बेसिन की संधि हुई। इस संधि के द्वारा पेशवा ने अंग्रेजों अंग्रेजी संरक्षण स्वीकार कर एक अंग्रेजी सेना पूना में रखना स्वीकार किया। पेशवा ने गुजरात, ताप्ती, नर्मदा के मध्य के प्रदेश तथा तुंगभद्रा नदी के सभी समीपवर्ती प्रदेश जिनकी आय 26 लाख रुपए थी, कंपनी को दे दिया। बेसिन की संधि मराठों के लिए अपमानजनक थी, जिसके फलस्वरूप भोसले ने अंग्रेजों को चुनौती दी। भोसले लॉर्ड लेक तथा वेलेजली से पराजित हुआ। 1803 में भोसले ने विवश होकर अंग्रेजों से देवगांव की संधि कर ली। इस संधि के अनुसार कटक एवं वर्धा नदी के पश्चिम का भाग अंग्रेजों को मिल गया। अंग्रेजों ने सिंधिया से 1803 में सुरजी अर्जन गांव की संधि की। इसके अनुसार गंगा तथा यमुना के क्षेत्र को कंपनी को दे दिया गया तथा जयपुर, जोधपुर और गोहद की राजपूत रियासतों पर अपना प्रभुत्व छोड़ दिया। सर जॉर्ज बार्लो ने होलकर को युद्ध में परास्त करने के बाद 1805 में राजपुर घाट की संधि की। अब तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध होता है 1817 से 18 के बीच। तृतीय आंग्ल मराठा युद्ध के दौरान हेस्टिंग ने पेशवा से पूना, भोसले से नागपुर और सिंधिया से ग्वालियर की अपमानजनक संधियाँ किया। अंग्रेजों ने अंतिम रूप से पेशवा को किरकी के युद्ध में पराजित किया, उसे पेंशन देकर कानपुर के पास बिठूर भेज दिया और इस प्रकार मराठा संघ विघटित हो गया।
पिंडारी, देखिए पिंडारी क्या थे? पिंडारी जो थे हिंदू मुस्लिम का संयुक्त संगठन था, इसमें सांप्रदायिक एकता थी। पिंडारी मराठा सेना में अवैतनिक सैनिकों के रूप में अपनी सेवा देते थे। ये लूटमार करने वाले दलों के रूप में होते थे, जिनकी नियुक्ति बाजीराव प्रथम के समय शुरू हुई थी। इसके प्रमुख नेता वासिल मोहम्मद करीम खान चीतू थे। 1824 तक पिंडारियों का सफाया हो गया। अब सिंध के बारे में देखेंगे, सिंध को कैसे मिलाया? तो गवर्नर जनरल ऑकलैंड ने सिंध के प्रति आक्रामक नीति अपनाई और रंजीत सिंह के आक्रमण का भय दिखाकर अप्रैल 1838 में सिंध के अमीरों को एक संधि करने के लिए बाध्य किया, जिसके अनुसार अमीर लगभग अंग्रेजों के संरक्षण में आ गए। जून 1838 में अफगान मसले को हल करने के लिए अंग्रेज रंजीत सिंह और अफगानिस्तान से निर्वासित शाह शुजा के मध्य एक त्रिदलीय संधि होती है, जिसके अनुसार शाह शुजा ने सिंध पर अपनी सर्वश्रेष्ठता त्याग दी, जिसके बदले में अंग्रेजों ने उसको काबुल के तख्त पर आसीन करने का वादा किया। रंजीत सिंह ने अमीरों से अपने विवादों में अंग्रेजों की मध्यस्थता स्वीकार कर ली। 1842 में ऑकलैंड के स्थान पर एलनबरो एलनबरो गवर्नर जनरल के रूप में भारत में आया और इसी वर्ष सिंध के दरबार में मेजर आउट्रम के स्थान पर नेपियर ब्रिटिश रेजिडेंट बना। अठारह में नेपियर ने बलोचियों को मियानी और दाबो के युद्ध में पराजित कर अगस्त अठारह में सिंध को अंग्रेजी राज्य में मिला लिया नेपियर ने। नेपियर ने अपने इस कृत्य के बाद लिखा, हमें सिंध को जीतने का कोई अधिकार नहीं है, फिर भी हम ऐसा करेंगे और ऐसा करना लाभप्रद, उपयोगी और मानवतापूर्ण निजता होगी। अब पंजाब के बारे में देखेंगे। मुगलों के प्रभाव में कम, कमी आने और अहमद शाह अब्दाली के आक्रमणों के कारण पंजाब में अराजकता फैल गई। इन इन परिस्थितियों में पंजाब में सिख मिसलों का उदय होता है। इनकी संख्या बारह थी और इनमें से एक सुकरचकिया मिसल भी थी। रंजीत सिंह के बारे में देखते हैं, सत्रह सौ बानवे से अठारह सौ उनतालीस। रंजीत सिंह का जन्म 1780 में सुकरचकिया मिसल के मुखिया कहाँ हुआ था? महासिंह के घर में हुआ था, ठीक है।
अल्पआयु में ही पिता की मृत्यु हो गई थी, जिसके कारण यह सुकरचकिया मिसल के प्रमुख बन गए थे। सत्रह सौ निन्यानवे में रंजीत सिंह ने लाहौर 1805 में अमृतसर पर भी अधिकार कर लिया। इस तरह पंजाब की धार्मिक राजधानी जो थी अमृतसर और राजनीतिक राजधानी लाहौर दोनों उसके अधीन हो गए। अमृतसर की संधि 25 अप्रैल 1809 में हुआ था। मेटकफ और रंजीत सिंह के बीच हुई थी। इसके प्रावधान देखते हैं। सतलज नदी को दोनों पक्षों ने सीमा रेखा मान लिया। सतलज के पूर्वी हिस्से पर अंग्रेजों का कब्जा स्वीकार कर लिया गया। लुधियाना में अंग्रेजी सेना रखने पर सहमति बनी। रंजीत सिंह ने अफगान अमीर शाह शुजा से कश्मीर को 1813 में अपने संरक्षण में ले लिया। शाह शुजा ने कोहिनूर हीरा भी इन्हें भेंट दिया। रंजीत सिंह ने 1818 में मुल्तान पर विजय प्राप्त की और पेशावर को 1834 में सिख राज्य का अंग बना लिया। अठारह सौ उनतालीस में महाराजा रंजीत सिंह की मृत्यु के बाद उनका पुत्र खड़क सिंह और शेर सिंह क्रमशः गद्दी पर आसन हुए, परंतु जल्द ही इनकी भी मृत्यु हो जाती है। अठारह में राजमाता जिंदन के संरक्षण में महाराजा रंजीत सिंह के अल्पवयस्क जो पुत्र है दिलीप सिंह का राज आरोहण किया गया। दिलीप सिंह के शासनकाल में ही प्रथम आंग्ल सिख युद्ध होता है। रंजीत सिंह का प्रशासन। रंजीत सिंह ने ब्रिटिश एवं फ्रांसीसी सैन्य व्यवस्था के आधार पर एक कुशल, सुप्रशिक्षित एवं सुसंगठित सेना का गठन किया था। रंजीत सिंह ने विभिन्न सिख मिसलों को संगठित करने के उद्देश्य से राज्य को सरकार ए खालसा नाम दिया तथा अपने द्वारा चलाए गए सिक्कों को नानक शाही सिक्के का नाम दिया। कारदार नामक अधिकारी राजस्व संग्रहकर्ता, खजांची और लेखा कार्य का कार्य करता था। रंजीत सिंह के सर्वाधिक विश्वसनीय मंत्री जो थे हरि सिंह नलवा, दीनानाथ और फकीर अजीमुद्दीन थे। ये विदेश मंत्री थे और दीनानाथ वित्त मंत्री थे। सैन्य प्रशासन दो भागों में विभाजित था, फौज ए खास या फौज ए आइन अर्थात नियमित सेना और फौज ए बेकवायद अर्थात अनियमित सेना। फौज ए आइन जो था नियमित सेना थी और फौज ए बेकवाद जो थी अनियमित सेना थी। नियमित घुड़सवारों को यूरोपीय ढंग से प्रशिक्षण हेतु 1822 में फ्रांसीसी सेनापति एलॉर्ड को नियुक्त किया था। इटालियन सेनापति बंतूरा को पैदल सेना के प्रशिक्षण हेतु नियुक्त किया गया था। अब देखेंगे प्रथम आंग्ल सिख युद्ध 1845 से छियालीस गवर्नर जनरल लॉर्ड हार्डिंग के समय लड़ा गया। इस समय भारत के प्रधान सेनापति जनरल गफ था। इस युद्ध के बाद 9 मार्च उन्नीस सौ, सॉरी, 1846 को अंग्रेजों एवं सिखों के मध्य लाहौर की संधि होती है। लाहौर दरबार में अंग्रेज रेजिडेंट की नियुक्ति हो जाती है और पहला रेजिडेंट जो है हेनरी लॉरेंस बना। 11 मार्च को एक पूरक संधि के द्वारा अंग्रेजी सेना के 1846 ईस्वी के अंत तक लाहौर में बने रहने पर सहमति बनती है। अंग्रेजों ने एक करोड़ रुपए के बदले कश्मीर गुलाब सिंह को बेच दिया। कश्मीर गुलाब सिंह को बेचने को लेकर लाल सिंह के नेतृत्व में सिखों ने विद्रोह कर दिया। अंग्रेजी सेना ने विद्रोह का दमन कर दिया और दिलीप सिंह से पुनः भैरोवाल की संधि की गई। अब भैरोवाल की संधि 22 दिसंबर 1846 को होता है। आठ सिख सरदारों की एक परिषद अंग्रेज रेजिडेंट की अध्यक्षता में शासन के कार्यों के लिए नियुक्त की गई। जिंदन की संरक्षिता को समाप्त कर उसे डेढ़ लाख रुपए वार्षिक पेंशन दी गई। ब्रिटिश सेना लाहौर में दिलीप सिंह के वयस्क होने तक रहेगी। द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध देखते हैं 1848 से उनचास के बीच होता है। इस युद्ध में सर्वप्रथम 22 नवंबर 1848 को रामनगर का युद्ध और 13 जनवरी अठारह सौ उनचास को चिलियावाला का युद्ध जनरल गफ तथा शेर सिंह के बीच होता है। जनरल गफ जो अंग्रेजी सेना का नेतृत्व कर रहा था और शेर सिंह सिख सेना का नेतृत्व कर रहा था। चार्ल्स नेपियर के नेतृत्व में अंग्रेजी सेना के सामने 21 फरवरी अठारह सौ उनचास को गुजरात के युद्ध सिख सेना ने समर्पण, आत्मसमर्पण कर दिया। इतिहास में इसे तोपों का युद्ध कहा जाता है, ठीक है, के नाम से भी जाना जाता है। पंजाब को अंग्रेजी राज में मिला लिया गया और महाराजा दिलीप सिंह को पाँच लाख रुपए की वार्षिक पेंशन देकर रानी जिंदन के साथ इंग्लैंड भेज दिया गया तथा दिलीप सिंह से कोहिनूर हीरा लेकर शाही ब्रिटिश राजमुकुट में लगा दिया गया। अब अवध के बारे में देखेंगे। अवध के स्वतंत्र राज्य का संस्थापक सादत खान था। 1722 में अवध का सूबेदार बनाया गया इसे और 1723 में शहादत खान ने अवध में नया राजस्व बंदोबस्त लागू किया। इसने फैजाबाद को अपनी राजधानी बनाया। सादत खान की मृत्यु के बाद भतीजे सफदरजंग को अवध का नवाब नियुक्त किया गया। 1748 में सम्राट मोहम्मद शाह ने उसे अपना वजीर नियुक्त किया तथा इलाहाबाद को प्रांत दे दिया। इस कारण उसके उत्तराधिकारी नवाब वजीर कहलाने लगे। सफदरजंग का पुत्र जो था शुजाउद्दौला गद्दी पर बैठा। उसने पानीपत युद्ध में अब्दाली और बक्सर के युद्ध में मीर कासिम का साथ दिया था। उसने वारेन हेस्टिंग्स से सत्रह सौ तिहत्तर में वारे बनारस की संधि की थी। शुजाउद्दौला के बाद आसुफ दौला शासक बना। उसने अपनी राजधानी को फैजाबाद से लखनऊ स्थानांतरित कर दिया। वारेन हेस्टिंग्स से इसने फैजाबाद की संधि करी थी। आसुफुद्दौला ने सत्रह सौ चौरासी में मुहर्रम मनाने के लिए लखनऊ में इमामबाड़ा का निर्माण करवाया था। इसमें स्तंभों का प्रयोग नहीं किया गया है। सादत खाली अली खान नवाब बना सत्रह सौ अंठानवे से उन्नीस अठारह सौ उन्नीस तक ये रहा। अठारह सौ एक में इसने वेलेजली से सहायक संधि स्वीकार की और अठारह सौ उन्नीस में इसे राजा की उपाधि दी गई। अवध का अंतिम नवाब जो था वाजिद अली शाह था। अठारह सौ चौवन में आउट्रम की रिपोर्ट के आधार पर लॉर्ड डलहौजी ने कुशासन का आरोप लगाकर अठारह सौ छप्पन में अवध को अंग्रेजी राज्य में मिला लिया। तो इस तरह ब्रिटिश कंपनी का भारत के इन राज्यों पर कब्जा हो जाता है। तो भारत भी ये आपका चैप्टर यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। अब हम लोग नेक्स्ट चैप्टर देखेंगे ब्रिटिश साम्राज्यवादी नीति। तो ब्रिटिश साम्राज्यवादी नीति में हम लोग देखेंगे कि किन किन नीतियों के आधार पर ब्रिटेन ने भारत पर कब्जा जमाया। चलिए तो देखते हैं भारत के प्रमुख राज्यों पर अपनी सत्ता की स्थापना के बाद ब्रिटिश कंपनी ने उसे सुदृढ़ता प्रदान करने के लिए विभिन्न औपनिवेशिक और साम्राज्यवादी नीतियों का सहारा लिया और इन नीतियों के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने हितों की तो पूर्ति की ही, साथ ही भारतीयों को भी अपने अधीन कर लिया। सबसे पहले इसमें सहायक संधि है। सहायक संधि प्रणाली का सर्वप्रथम जो प्रयोग किया था फ्रांसीसी गवर्नर डुप्ले ने किया था। अंग्रेजी शासन में वेलेजली ने इसे व्यवहारिक रूप दिया था। वेलेजली का मुख्य उद्देश्य कंपनी को भारत की सर्वोच्च शक्ति के रूप में प्रतिष्ठित करना था। वेलेजली की यह साम्राज्यवादी योजना सहायक संधि के रूप में सामने आई। सहायक संधि कंपनी के लिए अत्यंत लाभप्रद सिद्ध हुई। बहुत से राज्य कंपनी के नियंत्रण में आ गए और अब वह अपने आर्थिक व व्यापारिक हितों को पूरा कर सकती थी। राज्यों से सहायक संधियों का क्रम है, देखते हैं। हैदराबाद सत्रह सौ अंठानवे और अठारह सौ में, मैसूर सत्रह सौ निन्यानवे में, तंजौर सत्रह सौ निन्यानवे में, अवध जो है अठारह सौ एक में, पेशवा अठारह सौ एक में, बरार के भोसले दिसंबर 1803 में, सिंधिया जो है 1804 में। इसके अतिरिक्त जोधपुर, जयपुर, बूंदी, भरतपुर से भी सहायक संधियाँ की गई। अब नेक्स्ट है व्यापगत सिद्धांत, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। तो कंपनी के लिए व्यापगत से अभिप्राय था कि पैतृक वारिस न होने की स्थिति में कंपनी अपने अधीनस्थ तथा पराधीन क्षेत्रों को साम्राज्य में मिला सकती थी। डलहौजी ने गोद लेने की प्रथा पर पाबंदी लगाई तथा संतानहीन शासकों के राज्यों को अंग्रेजी साम्राज्य में मिलाने का प्रयास किया। उसने भारतीय राज्यों को तीन श्रेणियों में वर्गीकृत किया। प्रथम श्रेणी में वे राज्य थे जिनके निर्माण में ब्रिटिश सरकार का प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष योगदान था तथा ऐसे राज्यों के शासकों के गोद लेने पर पूर्णतः पाबंदी लगा दी गई। द्वितीय श्रेणी के राज्यों के शासकों के लिए व्यवस्था की गई कि वे गोद लेने से पहले सरकार की सहमति प्राप्त करें। ऐसे राज्य अंग्रेजी सरकार के अधीनस्थ राज्य थे। तृतीय श्रेणी में वे रियासतें थीं जो कभी ब्रिटिश शासक के अधीन नहीं रहीं। ऐसी रियासतों की गोद लेने की जो प्रथा है इसमें कोई हस्तक्षेप नहीं किया जाता था। नेक्स्ट है भारतीय राज्यों का ब्रिटिश राज में विलय का क्रम देख लीजिए। सतारा 1848 में, जैतपुर व संभलपुर अठारह सौ उनचास में, बघाट जो है 1850 में, उदयपुर अठारह सौ बावन में, झांसी अठारह सौ तिरपन में और नागपुर जो है अठारह सौ चौवन में। नोट देखिए, ग्वालियर देसी रियासतों को अंग्रेजों से अंग्रेजों ने अपने क्षेत्र में नहीं मिलाया था। अब आगे देखते हैं देसी रियासतों के प्रति ब्रिटिश नीति। तो सबसे पहले सुरक्षा प्रकोष्ठ या घेरे की नीति होती है। ये सत्रह सौ पैंसठ से अठारह तो अठारह सौ तेरह तक ये नीति, घेरे की जो नीति थी ये सत्रह सौ पैंसठ से अठारह सौ तेरह तक चला। राजनीतिक दृष्टि से यह कंपनी का शैशवाकाल था। अंग्रेजों को अपनी तत्कालीन स्थिति का ज्ञान था, अतः राजनीतिक महत्वाकांक्षाओं के बावजूद कंपनी ने सीमित उत्तरदायित्व एवं राज्यों के प्रति अहस्तक्षेप की नीति अपनाई। तो इस दौरान इन्होंने अहस्तक्षेप की नीति अपनाई। कंपनी द्वारा विजित प्रदेशों के पास बफर स्टेट को स्थापित कर स्वयं को सुरक्षित करना प्रमुख उद्देश्य था। उदाहरण स्वरूप बंगाल को सुरक्षित रखने के लिए अवध के साथ संधि कर उसे बफर स्टेट बनाया गया, क्योंकि वहाँ मराठा आक्रमण का खतरा विद्यमान था। अब सेकंड है इसमें अधीनस्थ पृथक्करण की नीति, ये 1813 से संतावन तक चली। सहायक संधि के द्वारा भारतीय शासकों की कमजोरियों का पता लगा, साथ ही उनके आंतरिक प्रशासन में हस्तक्षेप भी बढ़ गए। इस काल में सहायक संधि जैसी नीति अपनाई गई, जिसमें राज्यों को ब्रिटिश सत्ता के अधीन कर अन्य राज्यों से उनके संबंध विच्छेद कर देने का प्रमुख का तत्व जो था प्रमुख था, ताकि वे कंपनी के विरुद्ध संगठित न हो सके। मराठों के साथ साथ अलग अलग संधियां की गई, राजपूत राज्यों पर नियंत्रण स्थापित किया गया। लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय कुशासन के आरोप में भी राज्यों को ब्रिटिश सत्ता में मिलाया गया। लॉर्ड डलहौजी के काल में साम्राज्य का विस्तार पूरे भारतीय उपमहाद्वीप में हुआ, जिसमें व्यापक सिद्धांत का प्रमुख योगदान रहा। तीसरा क्या था? अधीनस्थ संघ की नीति। तो अठारह सौ सत्तावन से 1935 के बीच रहा अधीनस्थ संघ की नीति। अठारह सौ अंठावन में ब्रिटिश सरकार ने अधीनस्थ पृथक्करण की नीति का त्याग किया और अधीनस्थ एकीकरण की नीति को अपनाया। महारानी विक्टोरिया की घोषणा के माध्यम से विलय की नीति का त्याग किया और कहा गया कि ब्रिटिश सरकार अब भारतीय रियासतों का विलय नहीं करेगी। इसके अतिरिक्त देसी नरेशों को गोद लेने का अधिकार लौटा दिया गया। अब अंग्रेजों ने यह नीति अपनाई कि कुशासन के लिए शासकों को दंडित किया जाए अथवा हटा दिया जाए, परंतु उनके राज्य का विलय न किया जाए। 1876 में लॉर्ड लिटन ने महारानी विक्टोरिया को भारत की सम्राज्ञी घोषित कर दिया। इस तरह भारतीय रियासतें अंग्रेजों के अधीन आ गईं। कर्जन के समय ब्रिटिश सर्वोच्चता की नीति का और भी विकास हुआ। उसने राज्यों का विभाजन कर इसका एहसास कराया। रियासतों के सामूहिक महत्व के प्रश्नों पर विचार विमर्श करने हेतु 1921 में नरेंद्र मंडल और 1927 में भारत सरकार और रियासतों के मध्य संबंध निर्धारण हेतु बटलर कमेटी का गठन किया गया। अब समान संघ की नीति ये 1935 से 47 तक रहा। तो इस समय तक भारतीय राष्ट्रवाद परिपक्व हो चुका था तथा राष्ट्रीय भावनाओं को नियंत्रित करने के लिए अस्त्र के रूप में संवैधानिक सुधारों का लक्ष्य बनाया गया। इसी संदर्भ में 1935 ईस्वी का भारत शासन अधिनियम पारित हुआ। इस एक्ट के द्वारा भारतीय राज्यों का एक संघ बनाने की बात की गई थी। संघ में शामिल होना रियासतों के लिए अनिवार्य नहीं था। ऐसी शर्तें कि संघ तभी अस्तित्व में आएगा जब एक निश्चित संख्या में रियासतें इसमें शामिल हों, किंतु ऐसा हुआ नहीं और संघ अस्तित्व में नहीं आया। 1947 में भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम पारित होने के साथ ही भारत में ब्रिटिश सत्ता की सर्वोच्चता समाप्त हो गई। तो इस तरह आपका ये चैप्टर जो था ब्रिटिश साम्राज्यवादी नीति, ये कंप्लीट हो गया। इसके बाद जो स्मरणीय तथ्य और एमसीक्यूज दिए हुए हैं उसका एक MASTER VIDEO पहले ही बनाया जा चुका है और वो वीडियो अपलोड किया जा चुका है। ठीक है, अब नेक्स्ट, नेक्स्ट हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट चैप्टर का नाम है ब्रिटिश शासन का भारतीय अर्थव्यवस्था पर प्रभाव। ठीक है, तो इसको देखेंगे ब्रिटिश शासन का भारतीय अर्थव्यवस्था पर प्रभाव। तो ब्रिटिश पहले देखेंगे ब्रिटिश आर्थिक नीति क्या थी। तो वाणिज्यिक पहला देखिए, ब्रिटिश आर्थिक नीति में तीन चरण आता है, वाणिज्यिक पूंजीवादी चरण, औद्योगिक पूंजीवादी चरण और वित्तीय पूंजीवादी चरण। तो इन्हीं के बारे में हम लोग देखेंगे, फिर देखेंगे भू राजस्व व्यवस्था, ये सभी देखेंगे। ठीक है, तो चलिए आगे देखते हैं हम लोग। वाणिज्यिक पूंजीवादी चरण जो था ये सत्रह सौ सत्तावन से अठारह सौ तेरह के बीच था। इस चरण में कंपनी का प्रमुख लक्ष्य था भारत से अत्यधिक पूंजी को एकत्रित करना। कंपनी अपनी शक्ति बढ़ाने के लिए सैनिक शक्ति, व्यापार केंद्र, मिलों आदि के लिए भारी धनराशि एकत्रित करना, भारतीय वस्तुओं को कम से कम कीमत पर खरीदना तथा यूरोप में इन वस्तुओं को भारी कीमत पर बेचकर अधिक से अधिक लाभ कमाना, भारतीय व्यापार पर कंपनी का एकाधिकार स्थापित करना, ये सभी लक्ष्य थे। अब दूसरा चरण आता है औद्योगिक पूंजीवादी चरण, 1813 से अंठावन तक था। तो इसमें क्या था, ब्रिटिश उद्योगों के लिए कच्चे माल और ब्रिटिश कारखानों में काम करने वाले के लिए खाद्यान्नों की प्राप्ति करना, ब्रिटेन की मशीन निर्मित वस्तुओं के लिए भारत का एक बाजार के रूप में उपयोग करना, भारत में प्रशासनिक, शैक्षणिक, सामाजिक नीतियों में हस्तक्षेप करना तथा उनकी रुचि को ब्रिटिश उपभोक्ता के रूप में परिवर्तित करना। तो ये औद्योगिक पूंजीवादी चरण का उद्देश्य था। वित्तीय पूंजीवादी चरण अठारह सौ अंठावन के बाद था। तो इसमें क्या उद्देश्य था, ब्रिटेन द्वारा भारत पर अपनी पकड़ मजबूत करने के लिए पूंजी का निवेश सार्वजनिक ऋण के रूप में किया गया। ब्रिटिश पूंजी का निवेश रेल निर्माण में किया गया, साथ ही सरकार से पाँच परसेंट ब्याज की गारंटी भी दी गई ताकि संचार साधनों का निर्माण किया जा सके। बैंकिंग व्यवस्था का विकास भी भारत में किया गया तथा इन बैंकों के मुख्यालय भारत से बाहर रखे गए ताकि औद्योगिकरण पर नियंत्रण रखा किया जा सके। इस चरण में प्रबंधन एजेंसी को अपनाया गया ताकि भारतीय पूंजी पर प्रभुत्व बना रहे। इस प्रबंधन एजेंसी द्वारा विभिन्न औद्योगिक एवं कल कारखानों में वृद्धि के साथ साथ पूंजी एकत्रित करने का काम भी किया जाता था। तो ये उन औपनिवेशिक चरण था। और अब देखेंगे भू राजस्व व्यवस्था, आर्थिक नीतियों में भू राजस्व व्यवस्था। तो ब्रिटिश हितों की पूर्ति के लिए कृषि व्यवस्था में समय अनुसार परिवर्तन किया गया, जिसमें भिन्न भिन्न भू राजस्व पद्धतियां अपनाई गई। ये अस्थायी बंदोबस्त, रैयतवाड़ी और महालवाड़ी है। तो सबसे पहले इस्मरारी या अस्थायी बंदोबस्त व्यवस्था देखेंगे। तो सत्रह सौ तिरानवे में अस्थायी बंदोबस्त व्यवस्था लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा बंगाल, बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश का बनारस और उत्तरी कर्नाटक आदि क्षेत्रों में लागू की गई तथा मालगुजारी सदैव के लिए निश्चित कर दी गई। यह व्यवस्था ब्रिटिश भारत के 19 परसेंट क्षेत्र पर लागू हुई। अस्थायी बंदोबस्त व्यवस्था के अंतर्गत जमींदार को भूमि का स्वामी स्वीकार किया गया। जमींदार जो है सरकार का एजेंट होने के साथ साथ अपनी जमींदारी के इलाके की सारी जमीन का मालिक बन गया। वह भूमि को बेचने, रखने अथवा दान में देने के लिए स्वतंत्र था। इस प्रकार उसके स्वामित्व के अधिकार को वंशगत या हस्तांतरणीय बना दिया गया। अस्थायी बंदोबस्त व्यवस्था के तहत किसानों से एकत्रित लगान का जमींदारों को दस बटा ग्यारह भाग यानी कि नवासी परसेंट राज्य को देना पड़ता था और एक बटा ग्यारह भाग ग्यारह परसेंट जमींदार के पास शेष बचता था। सत्रह सौ चौरानवे में एक कानून बना जिसे सूर्यास्त कानून कहा जाता है। इसके द्वारा घोषित किया गया कि यदि पूर्व निर्धारित तिथि से सूर्यास्त तक सरकार को लगान नहीं दिया गया तो जमींदारी नीलाम हो जाएगी। तो ये था। अब रैयतवाड़ी व्यवस्था देखेंगे। रैयतवाड़ी व्यवस्था के अनुसार किसान को भूमि का स्वामी स्वीकार किया गया। उसे अपनी भूमि को गिरवी रखने, बेचने की अनुमति भी थी। उसे अपनी भूमि से वंचित किया जा सकता था अगर वह समय पर भूमि कर नहीं देता तो। यह व्यवस्था ब्रिटिश भारत की इक्यावन परसेंट भूमि पर लागू की गई थी, जिसमें तमिलनाडु के बारह महल जिले, पूर्वी बंगाल, असम, कुर्ग, मद्रास, बम्बई के कुछ हिस्से शामिल थे। सत्रह सौ बानवे में रैयतवाड़ी व्यवस्था बारह महल जिले में पहली बार कर्नल रीड द्वारा लागू की गई। मुनरो इसके कट्टर समर्थक थे। आरसी दत्त के अनुसार इस बंदोबस्त से कंपनी के रैयतों पर जकड़ का स्वरूप वही हो गया जो गुलाम के ऊपर उनके मालिकों का रहता है। तो ये था रैयतवाड़ी। अब महालवाड़ी देखेंगे। महालवाड़ी व्यवस्था के अनुसार भूमि पर किसान पर, सॉरी फिर से देख लीजिए। महालवाड़ी व्यवस्था के अनुसार क्या है कि भूमि कर जो है किसान पर व्यक्तिगत रूप से न लगाकर संयुक्त रूप से महाल अथवा ग्राम पर लगाया जाता था। ठीक है, अभी देखते हैं इसको। लगाया जाता था। ग्राम समाज ही समस्त भूमि की देखरेख करता था, जबकि राजस्व वसूली का जो काम था ये ग्राम प्रधान या जमींदारों पर छोड़ दिया गया। कृषक का भूमि पर व्यक्तिगत स्वामित्व नहीं रहता था, बल्कि समस्त महाल या ग्राम ही भूमि का मालिक होता था। इस व्यवस्था के अंतर्गत दक्कन के कुछ जिले, उत्तर भारत, आगरा, अवध, मध्य प्रांत तथा पंजाब के कुछ हिस्से शामिल थे, जो ब्रिटिश भारत के कुल भूभाग का 30 परसेंट पर लागू था। इस व्यवस्था के जन्मदाता हाल्ट मैकेंजी हुए। इस व्यवस्था में पहली बार लगान तय करने के लिए मानचित्रों तथा पंजियों का प्रयोग किया गया। यह भूमि योजना मार्टिन बर्ड के निर्देशन में तैयार हुई थी। तो ये था भू भू राजस्व व्यवस्था हो गया। अब धन का निष्कासन देखते हैं। तो धन की निकासी यूरोप में वाणिज्यवादी क्रम के रूप में विकसित हुई, जिसका तात्पर्य था कीमती वस्तुओं का पलायन। किंतु भारत के संदर्भ में धन की निकासी का अर्थ है था आयात की तुलना में निर्यात का अधिक होना। ये दिया है भारत की प्रति व्यक्ति आय का अनुमान उस समय के अनुसार ये अनुमान करता थे। दादा भाई नौरोजी के अनुसार बीस रुपए था अठारह सौ सड़सठ अड़सठ के समय, ठीक है। विलियम डिग्बी के समय ये अठारह सौ निन्यानवे में अट्ठारह रुपये, लॉर्ड कर्जन ने तीस रुपये बताया उन्नीस सौ एक में, और वी के आर वी राव ने बासठ रुपये उन्नीस सौ इकतीस बत्तीस में। तो ये भारत की प्रति व्यक्ति आय का अनुमान उस समय लगाया गया था। धन की निकासी के स्रोत, धन की निकासी का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत था होम चार्जेज, जिसके तहत भारत की ब्रिटिश सरकार द्वारा ब्रिटेन में किया गया खर्च, जैसे इंग्लैंड के नियुक्त यूरोपीय अधिकारियों के वेतन, सैन्य खरीदारी, भारत सचिव के ऑफिस का खर्च, ये सभी इसमें शामिल था। रेलवे पर दिया जाने वाला गारंटी युक्त ब्याज तथा भारत में साम्राज्य विस्तार एवं उसी क्रम में हुए विद्रोहों को दबाने के लिए अंग्रेज सरकार द्वारा लिए गए ऋण पर ब्याज की अदायगी करना भी शामिल था। व्यापार, उद्योग, बागान आदि में निवेश की गई निजी पूंजी की आय तथा भारतीय उद्योगों का विकास ब्रिटिश हितों की पूर्ति के लिए किया गया था। सत्रह सौ सत्तावन की प्लासी विजय के बाद बंगाल से प्राप्त भारी राजस्व के सहारे उन्होंने एक शक्तिशाली सेना को खड़ा किया और उन्होंने शेष भारत की विजय का खर्च उठाया। ब्रिटिश इतिहासकार पर्सिवल स्पीयर ने इस काल को खुली और निर्लजतापूर्वक लूटपाट का युग बताया है।
अब धन के बहिर्गमन से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य देखते हैं। दादा भाई नौरोजी ने अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में East India com sorry East India Association की बैठक में इंग्लैंड ड्यूटीज टू इंडिया में पहली बार धन के बहिर्गमन सिद्धांत को प्रस्तुत किया। दादा भाई नौरोजी को प्रति व्यक्ति आय का अनुमान लगाने वाला प्रथम राष्ट्रवादी नेता माना जाता है। धन के निष्कासन से संबंधित दादा भाई नौरोजी के पुस्तक the poverty and un British rule in India, the wants and means of India, on the commerce of India, इन सभी में इसका जिक्र हुआ है। दादा भाई नौरोजी ने इस निष्कासन को अनिष्टों का अनिष्ट कहा था। रमेश चंद्र दत्त अपनी पुस्तक economic history of British India में धन का बहिर्गमन सिद्धांत का प्रतिपादन किया। अब आगे देखते हैं। 1813 में संपत्ति का दोहन और भी बढ़ा, जिसे मार्क्स ने ब्लीडिंग प्रोसेस की संज्ञा दी। दूसरी ओर दादा भाई नौरोजी के धन निष्कासन सिद्धांत ने अंग्रेजों द्वारा ब्रिटेन को भेजे जाने वाली पूंजी को उजागर किया। अठारह सौ छियानवे में कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में इस सिद्धांत को स्वीकार कर लिया गया। सार्वजनिक ऋण के माध्यम से भी अत्यधिक पैसा भारत से ब्रिटेन गया। उन्नीसवीं सदी के अंत तक यह दोहन भारत की राष्ट्रीय आय का लगभग नौ परसेंट था। दादा भाई नौरोजी के अतिरिक्त जस्टिस महादेव गोविंद रानाडे, रमेश चंद्र दत्त, गोपाल कृष्ण गोखले, जी सुब्रमण्यम अय्यर तथा पृथ्वी चंद्र राय भी भारत के प्रमुख आर्थिक विश्लेषकों में से थे। इसके अनुसार भारतीय धन इंग्लैंड पहुंचकर वापस भारत आता है तथा पुनः उसे यहाँ पूंजी के रूप में लगा दिया जाता है। इस प्रकार देश के शोषण का दुष्चक्र बन चुका है। अब देखेंगे भारत में आधुनिक उद्योगों का विकास। तो भारत में प्रथम सूती कपड़ा मिल 1818 को फोर्ट ग्लास्टर में स्थापित किया गया था। अठारह में पहली सफल कपड़ा मिल कावसजी डाबर द्वारा बम्बई में स्थापित की गई। पहली जूट मिल 1855 में रिसरा बंगाल में स्थापित की गई थी। 1879 तक छप्पन सूती कपड़ा मिलें स्थापित हो चुकी थी, जिसमें तिरालीस हजार लोग कार्यरत थे। सूती वस्त्र उद्योग में भारतीयों का बहुत बड़ा हिस्सा था, लेकिन इस समय तक अधिकांश आधुनिक उद्योगों का स्वामित्व एवं प्रबंधन विदेशियों के हाथ में ही था। 1870 तक के पश्चात उद्योगों में थोड़ा सुधार हुआ। लोहा एवं इस्पात उद्योग में भारतीयों द्वारा भी पूंजी लगाई गई। 1907 में टाटा आयरन एवं स्टील कंपनी का निर्माण भारतीय पूंजी द्वारा हुआ। अब देखेंगे स्वतंत्रता पूर्व स्थापित लौह इस्पात के कारखाने। तो ये कुल्टी पश्चिम बंगाल में 1870 में। विशेषताएं क्या थी? Bengal iron works company. Sakchi कहाँ? झारखंड में 1907 में। भारत में यह लौह इस्पात के इसी कारखाने से जमशेद जी टाटा ने उद्योग जगत में पांव रखा था। हीरापुर पश्चिम बंगाल में 1908 में इसे पहले भारतीय लौह इस्पात कंपनी के नाम से जाना जाता था। भद्रावती कर्नाटक में 1923 में Mysore iron and steel company, बाद में इसका नाम Visvesvaraya iron and steel company हो गया। नेक्स्ट है बर्नपुर, ये कहाँ है? पश्चिम बंगाल में। पहले ये 1937 में पहले स्टील कॉरपोरेशन ऑफ बंगाल के नाम से स्थापित इस कारखाने का बाद में Indian iron and steel company में विलय कर दिया गया। ठीक है, भारत में पहला जूट कारखाना सेरामपुर बंगाल के निकट रिसरा में। तो देखते हैं भारत में पहला जूट कारखाना सेरामपुर बंगाल के निकट रिसरा में 1855 में शुरू किया गया था। जूट उद्योग पर यूरोपियनों का आधिपत्य था। 1919 में बिरला जूट कंपनी की स्थापना हुई थी। और ब्रिटिश भारत के प्रमुख कारखाना अधिनियम देख लीजिए। कारखाना अधिनियम 1881 का रिपन के समय आया था, 1891 का लैंसडाउन के समय, 1911 में हार्डिंग द्वितीय के समय आया था और 1922 में रीडिंग के समय और 1934 ये सभी कारखाना अधिनियम है। 1934 का कारखाना अधिनियम वेलिंगटन के समय, 1946 का लॉर्ड वेवेल के समय आया था। तो देखिए इस तरह ये आपका कंप्लीट हो गया चैप्टर। अब हम लोग नेक्स्ट चैप्टर देखेंगे। चैप्टर देखेंगे ब्रिटिश भारत में औपनिवेशिक नीतियाँ। तो सबसे पहले इसमें ब्रिटिश भारत में शिक्षा का विकास देखेंगे। सत्रह सौ इक्यासी में वारेन हेस्टिंग द्वारा कलकत्ता मदरसा की स्था, को स्थापित किया गया। सत्रह सौ इक्यानवे में बनारस के ब्रिटिश रेजिडेंट जोनाथन डंकन के प्रयासों से बनारस में संस्कृत कॉलेज की स्थापना की गई। 1800 में लॉर्ड वेलेजली द्वारा असैनिक अधिकारियों की शिक्षा के लिए फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की गई। 1802 में डायरेक्टरों के आदेश पर यह कॉलेज बंद कर दिया गया। सत्रह सौ चौरासी में हेस्टिंग के सहयोगी सर विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की। चार्ल्स विल्किंस ने पहली बार मूल भगवत गीता का संस्कृत से अंग्रेजी में अनुवाद किया। सत्रह सौ सतासी में विल्किंस द्वारा ही हितोपदेश का भी अनुवाद किया गया। सत्रह सौ नवासी में विलियम जोन्स ने कालिदास द्वारा रचित अभिज्ञान शकुंतलम तथा जयदेव रचित गीत गोविंद का भी अंग्रेजी में अनुवाद किया। मनुस्मृति वह प्रथम ग्रंथ है जिसका अनुवाद सबसे पहले संस्कृत से अंग्रेजी भाषा में एक कोड ऑफ जेंटू लॉज के नाम से प्रकाशित हुआ। राजा राम मोहन राय, डेविड हेयर और सर हाइड ईस्ट ने मिलकर 1817 में कलकत्ता में हिंदू कॉलेज की स्थापना की, जो कालांतर में प्रेसिडेंसी कॉलेज बना। 1813 ईस्वी के चार्टर एक्ट द्वारा शिक्षा पर एक लाख रुपए खर्च करने का निर्देश दिया गया। 1813 में लोक शिक्षा की सामान्य समिति गठित की गई, जिसमें 10 सदस्य शामिल थे। शिक्षा के माध्यम से शिक्षा के माध्यम के विषय में दो मत थे। एक प्राच्य शिक्षा का समर्थक था, दूसरा आंग्ल शिक्षा का समर्थक। प्राच्य विद्या के समर्थकों का नेतृत्व लोक शिक्षा समिति के सचिव एच टी प्रिंसेप ने किया। इनका समर्थन समिति के मंत्री एच एच विल्सन ने किया। आंग्ल प्राच्य विवाद को बढ़ता देख तत्कालीन गवर्नर जनरल विलियम बेंटिंक ने लॉर्ड मैकाले को लोक शिक्षा समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया। लॉर्ड मैकाले भारत में अंग्रेजी शिक्षा का जन्मदाता था। उसने भारत के क्लासिकल साहित्य की आलोचना करते हुए किसी भी यूरोपीय पुस्तकालय को इसने कहा था कि किसी भी यूरोपीय पुस्तकालय की एक अलमारी में रखी पुस्तकें संपूर्ण अरबी और संस्कृत साहित्य के बराबर होगी। ये मैकाले का कथन है। मैकाले की शिक्षा नीति का उद्देश्य था कि भारतीयों को अंग्रेजी भाषा में शिक्षा दी जानी चाहिए, किंतु इसके लिए ब्रिटिश सरकार अधिक खर्च करने को तैयार नहीं थी। इसीलिए ब्रिटिश सरकार द्वारा अधोमुखी निस्यंदन सिद्धांत डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी अपनाया गया। इस सिद्धांत को सर्वप्रथम सरकारी नीति के रूप में ऑकलैंड ने लागू किया। 1844 में कलकत्ता हिंदू कॉलेज में इंजीनियरिंग की कक्षा आरंभ की गई। जेम्स टॉमसन ने देसी भाषा द्वारा ग्राम शिक्षा की एक विस्तृत योजना बनाई। इन्होंने अठारह सैंतालीस में रुड़की इंजीनियरिंग कॉलेज की स्थापना की, जो भारत का प्रथम इंजीनियरिंग कॉलेज था। अब देखेंगे अठारह सौ चौवन में शिक्षा पर चार्ल्स वुड का घोषणा पत्र। तो इस घोषणा पत्र को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। उसने सुझाव दिया कि गांवों में देसी व भाषाई प्राथमिक पाठशालाएँ स्थापित की जाए। उनसे ऊपर जिला स्तर पर आंग्ल देसी भाषाई हाई स्कूल तथा लंदन विश्वविद्यालय की तर्ज पर तीनों प्रेसिडेंसी शहरों में बम्बई, कलकत्ता और मद्रास तीनों प्रेसिडेंसी शहरों में विश्वविद्यालय स्थापित किए जाएं। इसी के आधार पर 1855 में पांच प्रांतों बम्बई, बंगाल, मद्रास, पंजाब और उत्तर प्रदेश सीमा प्रांत में लोक शिक्षा विभाग स्थापित किए गए। अब देखेंगे हंटर शिक्षा आयोग अठारह सौ बयासी। सरकार ने अठारह सौ बयासी में डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया। इसमें प्राथमिक शिक्षा को महत्व देते हुए कहा गया कि यह शिक्षा स्थानीय भाषा और उपयोगी विषयों में हो तथा इसका नियंत्रण जिला और नगर बोर्डों को सौंपा जाए। हंटर शिक्षा आयोग के सुझावों के आने के पश्चात पंजाब विश्वविद्यालय एवं इलाहाबाद विश्वविद्यालय की स्थापना की गई। भारत में प्रथम विधि विश्वविद्यालय की स्थापना अठारह सौ सतासी में बेंगलोर में की गई। अब देखेंगे भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम 1904। 1902 में सर थॉमस रैले की अध्यक्षता में गठित आयोग की सिफारिशों के आधार पर 1904 में भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित किया गया। विश्वविद्यालयों पर सरकारी नियंत्रण बढ़ाया गया। सरकार को विश्वविद्यालय की सीनेट द्वारा पारित प्रस्तावों में वीटो विशेषाधिकार का अधिकार दिया गया। अब देखेंगे सैडलर विश्वविद्यालय आयोग 1917 से 19। 1917 में सरकार ने कलकत्ता विश्वविद्यालय की समस्याओं के अध्ययन के लिए डॉक्टर एम सैडलर के नेतृत्व में एक आयोग गठित किया। इस आयोग में दो भारतीय डॉक्टर सर आशुतोष मुखर्जी और डॉक्टर जियाउद्दीन अहमद भी थे। इस आयोग ने प्राथमिक से लेकर विश्वविद्यालय स्तर तक की शिक्षा व्यवस्था का गहन अध्ययन किया तथा सुझाव दिया कि विश्वविद्यालय की शिक्षा को सुधारने के लिए माध्यमिक शिक्षा में सुधार आवश्यक है। सैडलर आयोग के सुझावों पर 1916 से 21 के मध्य सात नए विश्वविद्यालय मैसूर, अलीगढ़, ढाका, पटना, बनारस, उस्मानिया, लखनऊ अस्तित्व में आए। हार्डोक समिति उन्नीस सौ उनतीस। प्राथमिक शिक्षा के राष्ट्रीय महत्व पर बल दिया जाए और सुधार एवं एकीकरण की एकीकरण की नीति अपनाई जाए। वर्नाक्यूलर मिडिल स्कूल के स्तर पर ग्रामीण प्रवृत्ति के विद्यार्थियों को रोक दिया जाना चाहिए ताकि भविष्य में उन्हें व्यावसायिक एवं औद्योगिक शिक्षा दी जा सके। इसकी सिफारिश के आधार पर 1935 में केंद्रीय शिक्षा सलाहकार बोर्ड का पुनर्गठन किया गया। मौलिक शिक्षा की वर्धा योजना। गांधी जी द्वारा हरिजन में शिक्षा पर लिखे अनेक लेख तथा अक्टूबर 1937 में वर्धा में आयोजित अखिल भारतीय शिक्षा सम्मेलन में उनके द्वारा शिक्षा पर प्रस्तुत योजना को मिलाकर बुनियादी शिक्षा की वर्धा योजना प्रस्तुत की गई। जाकिर हुसैन समिति ने इस योजना का ब्यौरा प्रस्तुत किया। वर्धा योजना के अनुसार सात से चौदह वर्ष तक राष्ट्रीय शिक्षा निःशुल्क एवं अनिवार्य होनी चाहिए तथा कक्षा दो से सात तक की शिक्षा का माध्यम हिंदी होना चाहिए। कक्षा आठ के बाद अंग्रेजी भाषा में दी में शिक्षा दी जानी चाहिए। अब शिक्षा की सार्जेंट योजना 1944 1944 में भारत सरकार के शिक्षा सलाहकार जॉन सार्जेंट ने शिक्षा की एक राष्ट्रीय योजना से तैयार की, जिसे सार्जेंट योजना के नाम से जाना जाता है। तीन से छः वर्ष के आयु समूह के बच्चों के लिए पूर्व प्राथमिक प्री प्राइमरी या एलिमेंट्री प्रारंभिक शिक्षा की व्यवस्था की गई और छः से ग्यारह वर्ष तक के बालक बालिकाओं के लिए व्यापक निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रबंध होना चाहिए। ग्यारह से सत्रह वर्ष तक की आयु के छात्र छात्राओं के लिए छः वर्ष की शिक्षा व्यवस्था की जानी चाहिए। तो ये किसका था? ये आपका शिक्षा की सार्जेंट योजना थी, 1944 में ये आया था। ब्रिटिश भारत में शिक्षा आयोग, देख लेते हैं योजना, वर्ष और वायसराय। तो चार्ल्स वुड डिस्पैच जो है अठारह सौ चौवन में डलहौजी के समय आया था। हंटर आयोग अठारह सौ बयासी में रिपन के समय आया था। रैले आयोग 1902 में कर्जन के समय आया था। सैडलर आयोग 1917 में चेम्सफोर्ड के समय आया था। इंच कैप आयोग 1923 में रीडिंग के समय आया था। हार्डोक समिति प्राथमिक शिक्षा पे आई थी, ये लॉर्ड इरविन के समय उन्नीस सौ उनतीस में आया था। लिंडसे आयोग प्रौढ़ शिक्षा पे आधारित था, उन्नीस सौ उनतीस में ही इरविन के समय आया था। सार्जेंट योजना 1944 में लॉर्ड वेवेल के समय आया था। अब देखेंगे भारत में प्रेस का विकास। तो भारत में प्रिंटिंग प्रेस की जो शुरुआत है ये सोलहवीं सदी में पुर्तगाली मिशनरियों द्वारा की गई तथा पंद्रह सौ सत्तावन में गोवा के पादरियों ने पहली पुस्तक छापी। ईस्ट इंडिया कंपनी ने सोलह सौ चौरासी में बम्बई में अपना पहला प्रिंटिंग प्रेस स्थापित किया। भारत का पहला समाचार पत्र जो है बंगाल गजट है या द कलकत्ता जनरल एडवर्टाइजर था, जिसे जेम्स अगस्टस हिक्की द्वारा 1780 में प्रकाशित किया गया था। इस समाचार पत्र के विरुद्ध ही लीटन का वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट 1878 में लागू हुआ था। ठीक है, अब हम लोग देखेंगे समाचार पत्र, भाषा और उसके संस्थापक और प्रकाशन स्थल। ठीक है, तो सबसे पहले है इसमें टाइम्स ऑफ इंडिया अंग्रेजी में था 1861 और प्रकाशन स्थल बम्बई से रॉबर्ट नाइट इसका संस्थापक था। स्टेटमेंट रॉबर्ट नाइट के द्वारा ही निकाला गया था, ये कलकत्ता में इसका प्रकाशन स्थल था और 1875 में अंग्रेजी भाषा में थी। पायनियर भी अंग्रेजी भाषा में थी इलाहाबाद से 1865 में ये जॉर्ज एलन के द्वारा निकाला गया था। कुछ मानक स्रोतों से इसका देखिए जो संस्थापक था जूलियन रॉबिन्स भी मिलता है, तो दोनों में से कोई एक जैसा ऑप्शन में रहेगा। सिविल एंड मिलिट्री गजट ये लाहौर से निकलता था, रॉबर्ट नाइट ने निकाला था। अमृत बाजार पत्रिका जो है बांग्ला में अठारह सौ अड़सठ में और कलकत्ता इसका प्रकाशन स्थल था। मोतीलाल घोष, शिशिर कुमार घोष इसके संस्थापक थे। सोम प्रकाश देखे, सोम प्रकाश बांग्ला में अठारह सौ उनसठ में कलकत्ता से प्रकाशित होता था। ईश्वर चंद्र विद्यासागर से संबंधित है। हिंदू, हिंदू अंग्रेजी में स्थापित हिंद होता था। 1878 में मद्रास से ये निकलता था और बी राघवाचारी या जी सुब्रमण्यम अय्यर इसके संस्थापक थे। केसरी और मराठा, केसरी जो था मराठा में था और मराठा जो था अंग्रेजी में था। ये इसके स्थापना अठारह सौ इक्यासी में बम्बई से हुआ। तिलक, तिलक इसके संस्थापक थे। प्रारंभ में आगरकर के सहयोग से इसकी स्थापना की गई थी। नेटिव ओपिनियन अंग्रेजी में था अठारह सौ चौंसठ, ठीक है, अठारह सौ चौंसठ में बम्बई से वी एन मांडलिक संबंधित है। बंगाली जो है अंग्रेजी में था, सुरेंद्र नाथ बनर्जी का था, ये कलकत्ता से प्रकाशित हुआ था 1879 में। बम्बई दर्शन मराठी में था 1832 में बम्बई से और बाल शास्त्री इसके संस्थापक थे। कॉमनवेल्थ अंग्रेजी में था 1914 में, ग्लासगो से प्रकाशित हुआ था एनी बेसेंट, ठीक है, एनी बेसेंट इसकी संस्थापक थी। कवि वचन सुधा भारतेंदु हरिश्चंद्र से संबंधित है। हरिश्चंद्र मैगजीन भारतेंदु हरिश्चंद्र से संबंधित है। हिंदुस्तान स्टैंडर्ड ये सच्चिदानंद सिन्हा से संबंधित है। हिंदी प्रदीप ये बालकृष्ण भट्ट से संबंधित है। Indian review G A Natesan से संबंधित है। यंग इंडिया महात्मा गांधी संबंधित है और ये अहमदाबाद से प्रकाशित होता था 1919 से। और ये किस लैंग्वेज में था? अंग्रेजी में था। नवजीवन भी महात्मा गांधी संबंधित है। हरिजन ये भी महात्मा गांधी से संबंधित है। नवजीवन अहमदाबाद से और ये भी 1919 में, और ये हिंदी और गुजराती में प्रकाशित होता था। हरिजन जो है अंग्रेजी, हिंदी, गुजराती तीनों भाषाओं में 1933 से प्रकाशित हुआ था पूना से। द इंडिपेंडेंट ये अंग्रेजी में था, 1919 से प्रकाशित हुआ था, इलाहाबाद से मोतीलाल नेहरू का था। आज जो है, आज वाराणसी से शिव प्रसाद गुप्त का है। हिंदुस्तान टाइम्स के एम पणिकर के द्वारा, नेशनल हेराल्ड ये जवाहरलाल नेहरू का है। उदंत मार्तंड ये एक जुगल किशोर हिंदी में प्रथम पत्रिका थी ये। द ट्रिब्यून आर माधवन का नायर का है। अल हिलाल उर्दू में था, ये मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का था। बंगाल गजट गंगाधर भट्टाचार्य का था। अल बिलाग जो है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का था। कॉमरेड जो है मोहम्मद अली का था। हमदर्द है मोहम्मद अली का। प्रताप जो है गणेश शंकर विद्यार्थी का था। गदर लाला हरदयाल करतार सिंह का था। लीडर अंग्रेजी में था और मदन मोहन मालवीय का था। हिंदू पैट्रियाट हरीश चंद्र मुखर्जी और गिरीश चंद्र घोष से संबंधित है। अमृत बाजार पत्रिका नामक समाचार पत्र जो है लिटन के वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए अंग्रेजी साप्ताहिक में परिवर्तित हो गया। गदर हिंदी, मराठी, गुजराती तथा पश्तो में भी प्रकाशित हुआ। कृष्णदास पाल को भारतीय पत्रकारिता का राजकुमार कहा जाता है। अब देखते हैं प्रेस के विरुद्ध लगाए गए प्रतिबंध। तो 1799 में लॉर्ड वेलेजली ने प्रेस नियंत्रण अधिनियम पारित किया। समाचार पत्रों पर युद्धकालीन सेंसर लागू कर दिया। लॉर्ड हेस्टिंग ने 1818 में इस अधिनियम को समाप्त कर दिया। 1823 में गवर्नर जनरल जॉन एडम्स ने बिना अनुज्ञप्ति के लिए प्रेस की स्थापना या उसका उपयोग दंडनीय अपराध माना। मेटकॉफ को भारतीय समाचार पत्रों के मुक्तिदाता की संज्ञा दी गई है क्योंकि उसने भारतीय प्रेस के प्रति उदारवादी दृष्टिकोण अपनाया। 1823 के इन कठोर नियमों को रद्द कर दिया। अठारह सौ सड़सठ के पंजीकरण अधिनियम का उद्देश्य समाचार पत्रों अथवा मुद्रणालयों पर रोक लगाना नहीं, अपितु केवल नियमित करना था।
अब आगे देखते हैं, समाचार पत्रों पर नियंत्रण स्थापित करने के उद्देश्य से वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट 1878 में पारित किया गया, जिसे मुंह बंद करने वाला अधिनियम कहा गया। सोम प्रकाश, भारत मिहिर, ढाका प्रकाश, सहचर तथा अनेक अन्य समाचार पत्रों के विरुद्ध मामले दर्ज किए गए। कर्जन द्वारा 1908 में न्यूज़ पेपर एक्ट पारित किया गया, जिसके तहत स्थानीय सरकार समाचार पत्रों और पुस्तकों के पंजीकरण अधिनियम के अधीन किसी मुद्रक अथवा प्रकाशक की दी गई घोषणा को रद्द कर सकती थी। इंडियन प्रेस एक्ट 1910 द्वारा किसी मुद्रणालय के स्वामी अथवा समाचार पत्र के प्रकाशक से पंजीकरण जमानत मांगने का अधिकार दिया गया, जो कि न्यूनतम पाँच सौ रुपये और अधिकतम दो हज़ार रुपये थी। अब आगे देखते हैं 1921 में सर तेज बहादुर सप्रू की अध्यक्षता में गठित एक समाचार पत्र समिति की सिफारिशों के आधार पर 1908 और 1910 के अधिनियम को रद्द कर दिए गए। 1931 में इंडियन प्रेस इमरजेंसी अधिनियम द्वारा प्रांतीय सरकारों को सविनय अवज्ञा आंदोलन के प्रसार को रोकने के लिए अत्यधिक शक्तियाँ दी गई। उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत सरकार ने एक समाचार पत्र जांच समिति का गठन किया और उसे आदेश दिया कि वह संविधान सभा में स्पष्ट किए मौलिक अधिकारों के प्रकाश में समाचार पत्र के कानूनों की समीक्षा करें। एस राजा अध्यक्ष की अध्यक्षता में एक समाचार पत्र आयोग गठित किया गया। इस आयोग ने अपनी रिपोर्ट उन्नीस सौ चौवन में प्रस्तुत करी थी। अब देखेंगे स्वाधीनता संग्राम की कुछ प्रमुख कृतियाँ। तो पुस्तक है लेखक, ठीक है, पुस्तक और लेखक देखेंगे। सबसे पहले है इसमें पुस्तक कौन सा है, अनहैप्पी अनहैप्पी इंडिया है, तो ये लाला लाजपत राय इसके लेखक है। बंदी जीवन सचिन नाथ सन्याल इसके हैं। India divided Rajendra Prasad, Indian Islam Titus है। Pakistan in the partition of India ये बी आर अंबेडकर हैं इसके संस्थापक। History of the freedom movement in India Tarachand का है। Precepts of Jesus Raja Ram Mohan Roy. The philosophy of the Bombay Bhagwati Charan Vohra, ये बॉम बॉम होगा। Satyarth Prakash Dayanand Saraswati.
Poverty and un British rule in India Dadabhai Naoroji, India wins freedom Maulana Abul Kalam Azad और discovery of India Jawaharlal Nehru, the scope of happiness Vijay Lakshmi Pandit, India and Indian mission Alexander Duff के द्वारा, पथेर दाबी शरद चंद्र चट्टोपाध्याय के द्वारा, song of India Sarojini Naidu के द्वारा, नेशंस वॉइस ये राधा कृष्णन के द्वारा, एसेज ऑन गीता अरविंद घोष के द्वारा, the bunch of old letter Jawaharlal Nehru के द्वारा, इंडियन फिलोसफी ये आपका हो जाएगा डॉक्टर राधा कृष्णन के द्वारा, इंडियन ए नेशन नहीं इंडिया ए नेशन है तो ये एनी बेसेंट के द्वारा, इंडिया रेनेसॉ ये सी एफ एंड्रूज के द्वारा, the riddles of Hindu Hinduism है ये डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा, commentaries on the Quran Syed Ahmad के के द्वारा, my early life Hind Swaraj ये महात्मा गांधी का है, माई अर्ली लाइफ और हिंद स्वराज। अब नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट है गीता रहस्य। गीता रहस्य बाल गंगाधर तिलक का है, Indian home rule Mahatma Gandhi का, इंडिया टुडे रजनी पाम दत्त का है, nation in making Surendranath Banerjee का है, भवानी मंदिर बारिंद्र कुमार घोष का, history of the freedom movement in Bihar ये के के दत्ता का है, आवर इंडियन मुसलमान ये डब्ल्यू डब्ल्यू हंटर का है, my experiment with truth Mahatma Gandhi का, इंडियन स्ट्रगल सुभाष चंद्र बोस का है, आनंदमठ बंकिम चंद्र चटर्जी का है, तराना ए हिंद मोहम्मद इकबाल का है, India from Curzon to Nehru after ये दुर्गादास का है, India's past Arthur A McDonald का है, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम बी डी सावरकर का है, लाइफ डिवाइन अरविंद घोष का है, गीतांजलि गोरा ये रविन्द्रनाथ टैगोर का है, गैदरिंग स्टॉर्म लैपियरे और कॉलिंस का है, नील दर्पण दीनबंधु मित्र का है, hints for self culture Lala Hardayal, India unrest Valentine Chirol का है, economy of history economic history of British India R C Dutt का है, क्रिसेंट मून पोस्ट ऑफिस ये रविन्द्रनाथ टैगोर का है, Indian diary E S Montagu का है, glimpses of world history Jawaharlal Nehru का है, religion and social reform M G Ranade का है। चलिए अब आगे देखेंगे भारत में स्थानीय स्वशासन का विकास।
देखेंगे भारत में स्थानीय स्वशासन का विकास। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर द्वारा सोलह सौ सतासी में मद्रास में नगर निगम बनाने की अनुमति दी गई। 1726 में मद्रास नगर निगम में महापौर के न्यायालय की स्थापना की गई। बम्बई और कलकत्ता में भी इस प्रकार के महापौर न्यायालय स्थापित किए गए। स्थानीय संस्थाओं को वैधानिक आधार सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट के द्वारा मिला। स्थानीय स्वशासन की दिशा में पहला प्रयास बम्बई में हुआ, जहां 1869 के अधिनियम द्वारा प्रत्येक जिले में एक स्थानीय नीति समिति बनाने की व्यवस्था की गई, जिसका अध्यक्ष जिला कलेक्टर होता था। वैधानिक विकेंद्रीकरण की नीति भारतीय परिषद अधिनियम 1861 के तहत प्रारंभ की गई। लॉर्ड रिपन को भारतीय लॉर्ड रिपन को भारत में स्थानीय स्वशासन का पिता कहा जाता है। उसने अठारह सौ बयासी में एक प्रस्ताव पारित किया, जिससे भारत में स्थानीय स्वायत्त शासन के प्रभावकारी युग का आरंभ हुआ। भारत शासन अधिनियम 1919 द्वारा प्रस्तावित द्वैत शासन में स्थानीय स्वशासन ने एक हस्तांतरणीय विषय का रूप ले लिया। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद संविधान के अनुच्छेद 40 में स्थानीय संस्थाओं के विकास के लिए राज्यों को निर्देश दिए गए हैं। वर्ष उन्नीस सौ बानवे एवं तिरानवे में संविधान के तिहत्तरवां एवं चौहत्तरवें संशोधन के द्वारा न केवल स्थानीय संस्थाओं के गठन को संवैधानिक स्वीकृति ही प्रदान की गई, वरन उन्हें अनिवार्य भी कर दिया गया। ब्रिटिश भारत में गठित रेलवे आयोग आयोग है वायसराय। थॉमस रॉबर्टसन आयोग 1901 में कर्जन वायसराय थे। एकवर्थ आयोग 1920 में लॉर्ड चेम्सफोर्ड, ठीक है, लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे वायसराय। ब्रिटिश भारत में अकाल आयोग, कैंपबेल आयोग 1866 में, सर जॉन लॉरेंस के समय, स्ट्रेची आयोग 1880 में, लॉर्ड लिटन के समय, लॉयल आयोग अठारह में, लॉर्ड एल्गिन द्वितीय के समय, मैकडोनल्ड आयोग 1900 में, लॉर्ड कर्जन के समय, वुडहेड आयोग जो है 1944 में लॉर्ड वेवेल के समय आया था। लोक सेवाओं का अब विकास देखेंगे तो नागरिक सेवा, सिविल सर्विस का जन्मदाता लॉर्ड कॉर्नवालिस था। और इस समय ब्रिटिश, देखिए ब्रिटिश भारत में लोक सेवा संबंधित आयोग को देखेंगे तो एचिसन आयोग 1886 में लॉर्ड डफरिन के समय आया था। एचिसन आयोग।
एल्फिंस्टन आयोग जो है 1912 में लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के समय और ली आयोग जो है 1923 में लॉर्ड रीडिंग के समय आए थे। 1806 में उन्होंने कलकत्ता के कॉलेज की जगह इंग्लैंड में हेलीबरी कॉलेज की एक चयन समिति तथा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की स्थापना की, जिसके द्वारा भारत में लोक सेवकों का चयन होता था। चार्टर एक्ट 1833 के द्वारा सीमित अर्थ में प्रतियोगिता से भर्ती की पद्धति आरंभ हुई। भारतीयों की भी नियुक्ति का रास्ता खुल गया। अठारह सौ चौवन में मैकाले की अध्यक्षता में गठित समिति ने लोक सेवकों की नियुक्ति प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर कराने का सुझाव दिया। इसके अनुसरण में भारतीय सिविल सेवा की पहली प्रतियोगिता परीक्षा जुलाई 1855 में लंदन में आयोजित की गई। 1860, 1866, 1878 ईस्वी में लोक सेवा परीक्षा में बैठने की अधिकतम आयु कम करके क्रमशः 22, 21, 19 वर्ष कर दी गई। इस तरह भारतीयों के लिए इसमें शामिल होने के अवसर कम कर दिए गए। 1919 के भारत शासन अधिनियम मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम के नाम से भी जाना जाता है। तो इसके द्वारा सिविल सेवा परीक्षा एक साथ भारत और इंग्लैंड में लेने का निर्णय लिया गया। पहली बार सिविल सेवा की परीक्षा एक साथ लंदन तथा इलाहाबाद में 1922 में आयोजित की गई थी। ली आयोग के सुझाव पर 1926 में भारत में केंद्रीय लोक सेवा आयोग का गठन पहली बार किया गया, जिसमें एक अध्यक्ष तथा चार अन्य सदस्य थे। भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत इसका नाम परिवर्तित कर संघीय लोक सेवा आयोग कर दिया गया। 26 जनवरी 1950 को भारतीय संविधान के लागू होने पर संघीय लोक सेवा आयोग का नाम बदलकर संघ लोक सेवा आयोग कर दिया गया। न्याय प्रशासन का अब विकास देखेंगे। वारेन हेस्टिंग के काल में ही 1773 में के रेगुलेटिंग एक्ट द्वारा सुप्रीम कोर्ट में कलकत्ता सुप्रीम कोर्ट कलकत्ता में स्थापित किया गया और इसके प्रमुख सर एलिजा इम्पे थे। लॉर्ड कॉर्नवालिस सत्रह सौ तिरानवे में न्याय व्यवस्था का सुदृढ़ बनाया। इस व्यवस्था के अंतर्गत प्रत्येक जिले में एक दीवानी अदालत कायम की गई, जिसका प्रमुख जिला जज होता था, जो नागरिक सेवा का सदस्य होता था। कॉर्नवालिस द्वारा फौजदारी न्यायालयों को समाप्त कर इनके स्थान पर चार भ्रमणशील न्यायालयों की स्थापना की, कलकत्ता, ढाका, मुर्शिदाबाद और पटना की स्थापना की। सत्रह सौ तिरानवे में कॉर्नवालिस संहिता के रूप में लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा न्यायिक सुधारों को अंतिम रूप दिया गया, जिसमें शक्तियों के पृथक्करण सिद्धांत को अपनाया गया। लॉर्ड विलियम बेंटिक के काल में ही मैकाले की अध्यक्षता में एक विधि आयोग का गठन की स्थापना की गई, जिसका महत्वपूर्ण कार्य था कानून को संहिताबद्ध करना था। कंपनी के शासनकाल में न्याय व्यवस्था में सुधार हेतु अंतिम कदम अठारह सौ तिरपन ईस्वी के चार्टर एक्ट द्वारा उठाया गया। दूसरी विधि आयोग की सिफारिशें पर 1859 टू 61 में के मध्य सिविल प्रक्रिया विधि तथा दंड प्रक्रिया आदि संहिताओं को पारित किया गया। विदेश नीति, ठीक है, विदेश फॉरेन पॉलिसी 1824 में लॉर्ड हेमस्ट की सरकार ने वर्मा के खिलाफ युद्ध छेड़ दिया तथा बाद में ब्रिटिश नौसेना ने समुद्र के रास्ते रंगून पर अधिकार कर लिया। फलस्वरूप अंग्रेजों और वर्मा सरकार के बीच 1826 में डूब की संधि होती है। द्वितीय बर्मा युद्ध अठारह सौ बावन में लगभग पूरी तरह ब्रिटिश व्यापारियों के लालच का परिणाम था। इस विजय के पश्चात अंग्रेजों द्वारा बर्मा के अकेले बचे तटीय प्रांत पेगू को हड़प लिया गया। अब बर्मा के पूरे समुद्र तट पर और उसके पूरे समुद्री व्यापार पर अंग्रेजों का नियंत्रण हो चुका था। तृतीय बर्मा युद्ध 1885 से 88, 13 नवंबर 1885 को लॉर्ड डफरिन ने बर्मा पर आक्रमण करने का आदेश दे दिया तथा बर्मा को विजित कर उसका ब्रिटिश राज्य में विलय कर लिया गया। आंग अफला आंग आंग्ल अफगान संबंध देखते हैं तो प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध जो है ये 1838 से 42 के बीच होता है। इसमें विभिन्न घटनाक्रम के परिणाम स्वरूप अंग्रेज बुरी तरह पराजित होते हैं। परिणाम स्वरूप मैकनाटन को अकबर खान के साथ अपमानजनक संधि करनी पड़ी और 1842 में 1842 तक समस्त अंग्रेजी सेना अफगानिस्तान से वापस आ गई। द्वितीय आंग्ल अफगान युद्ध 1878 से 80 के बीच आंग्ल अफगान संबंधों का दूसरा दौर लॉर्ड लिटन के शासनकाल से प्रारंभ हुआ। लॉर्ड लिटन ने अफगानिस्तान के अमीर शेर अली को संधि पर हस्ताक्षर करने के लिए बाध्य किया, किंतु शेर अली ने इस संधि पर हस्ताक्षर करने से मना कर दिया। हालांकि अंग्रेजों की आक्रामक नीति के सामने शेर अली टिक नहीं पाया और उसने रूसी तुर्किस्तान में भागकर शरण ले ली और 1879 में उसकी मृत्यु हो जाती है। अंग्रेजों द्वारा शेर अली के पुत्र याकूब खान से गंडमक की संधि की गई। तृतीय आंग्ल अफगान युद्ध 1919 में होता है। तो 20 फरवरी 1919 को अफगानिस्तान के अमीर हबीबुल्ला की हत्या कर दी गई, किंतु तब भी यह संघर्ष पूरी तरह नहीं रुका और हबीबुल्ला के पुत्र अमानुल्लाह जो नया अमीर बना था, इसने ब्रिटिश भारत के खिलाफ युद्ध छेड़ दिया। तृतीय आंग्ल अफगान युद्ध की शुरुआत हुई। दस दिन में ही अंग्रेजों वह अंग्रेजों से पराजित हो गया। तत्पश्चात 1921 में शांति स्थापित करने के लिए एक संधि हुई। अब आंग्ल तिब्बत युद्ध, आंग्ल तिब्बत संबंध देखेंगे तो लॉर्ड कर्जन द्वारा फ्रांसीसी यंग हस्बैंड के नेतृत्व में 1904 ईस्वी में एक सैनिक टुकड़ी को तिब्बत की राजधानी ल्हासा भेजा गया। भीषण युद्ध के पश्चात 7 सितंबर 1904 को यंग हस्बैंड ने अपनी शर्तें मनवा ली और एक संधि पर हस्ताक्षर हुए। तो ये सभी था। तो ये आपका चैप्टर ये भी कंप्लीट हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट चैप्टर देखेंगे। अब हम लोग नेक्स्ट चैप्टर देखेंगे ब्रिटिश शासन के प्रति भारतीयों की प्रतिक्रिया। ठीक है, तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। ब्रिटिश शासन ने भारत की राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक व्यवस्था में आमूलचूल परिवर्तन किए तथा ब्रिटिश नीतियों ने भारत को इंग्लैंड का उपनिवेश बना दिया, जिसके परिणाम स्वरूप ब्रिटिश सत्ता के विरुद्ध अनेक आंदोलन, विद्रोह तथा सैनिक विप्लव हुए। सन्यासी विद्रोह, सबसे पहले इसमें सन्यासी विद्रोह है, तो ये सत्रह से 1800 के बीच हुआ था। तीर्थ स्थलों की यात्रा पर लगे प्रतिबंधों से दुखी होकर शंकराचार्य के अनुयायी गिरी संप्रदाय के सन्यासियों ने अंग्रेजों के विरुद्ध सशस्त्र विद्रोह प्रारंभ कर दिया। सन्यासी विद्रोह की शुरुआत सत्रह से माना जाता है, जो लगभग 1800 ईस्वी तक चला था। प्रारंभ में इसे समाप्त करने का श्रेय वारेन हेस्टिंग को दिया जाता है। सन्यासी लोगों ने जनता के साथ मिलकर अन्याय के विरुद्ध लड़ने की परंपरा को बनाए रखते हुए सबसे पहले कंपनी की कोठियों तथा कोषों पर आक्रमण किया। सन्यासी विद्रोह का उल्लेख जो है वंदे मातरम के रचयिता बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने अपने उपन्यास आनंद मठ में किया है। अब अहोम विद्रोह 1828 से 33 के बीच हुआ था। वर्मा युद्ध 1824 के समय अंग्रेजों ने वापस लौटने का अपना वचन पूरा नहीं किया और अहोम प्रदेश को अपने अधीन करने का प्रयास किया तो विद्रोह फूट पड़ा। 1828 में अहोम लोगों ने गोमधर कुंवर को अपना राजा घोषित कर रंगपुर पर चढ़ाई की योजना की, किंतु विद्रोह सफल न हो सका। गोमधर ने आत्मसमर्पण कर दिया और उसे सात वर्ष की सजा हुई। पुनः असमियों ने रूपचंद्र कोनार के नेतृत्व में 1830 में विद्रोह की योजना बनाई। यह विद्रोह भी असफल हो गया तथा रूपचंद कोनार को गिरफ्तार कर लिया गया। इसके पश्चात कंपनी ने शांति की नीति अपनाई और उत्तरी असम को 1830 में महाराज पुरंदर सिंह को सौंप दिया। अब खासी विद्रोह देखेंगे 1828 से 33। खासी लोग मेघालय में फैली जयंतिया तथा गारो पहाड़ियों के बीच निवास करते हैं, जहां उनके अलग-अलग शक्ति संपन्न राज्य थे। वर्मा युद्ध के बाद अंग्रेजों ने इस क्षेत्र पर अधिकार कर लिया। ब्रिटिश सरकार द्वारा छतर सिंह को इस प्रदेश का जमींदार नियुक्त किया गया तथा उन्हें सड़क बनाने की अनुमति प्रदान की गई। अठारह सौ उनतीस से 33 ईस्वी तक चार वर्षों के दौरान तीरथ सिंह ने अपने दस हजार साथियों के साथ संघर्ष किया। 1833 ईस्वी में सैन्य बल प्रयोग न करने तथा मृत्युदंड न देने की शर्त पर इन लोगों ने आत्मसमर्पण किया तथा खासी विद्रोह समाप्त हो गया। पागलपंथी विद्रोह देखेंगे 1825 से 50 ईस्वी तक। उत्तरी बंगाल में प्रभावी पागलपंथी विद्रोह एक अर्ध धार्मिक संप्रदाय के द्वारा करम शाह के नेतृत्व में चलाया गया था। उत्तर पूर्वी क्षेत्र में हिंदू, मुसलमान, गारो, जांग आदिवासी इस पंथ के समर्थक थे। टीपू जो करम शाह का पुत्र था, टीपू धार्मिक तथा राजनीतिक उद्देश्यों से प्रेरित था। 1825 में टीपू ने जमींदारों के अत्याचार के विरुद्ध विद्रोह कर दिया तथा शेरपुर पर अधिकार कर वहां का राजा बन गया। विद्रोहियों ने गारो की पहाड़ियां तथा उपद्रव किए तथा वह अपने वह क्षेत्र 1840 से 50 तक उपद्रवग्रस्त बना रहा। फरैजी विद्रोह 1838 से सत्तावन के बीच हुआ था। फरैजी आंदोलन बंगाल के फरीदपुर जिले में हाजी शरीयतुल्लाह द्वारा चलाया गया, संप्रदाय के अनुयायियों द्वारा प्रारंभ किया गया। इसका मुख्य उद्देश्य था बंगाल से ब्रिटिश सरकार को निकालकर मुस्लिम शासन का स्थापना करना। अतः ये ब्रिटिश सरकार की स्थापना के विरोधी थे। 1831 में फराजी आंदोलन का ब्रिटिश सरकार द्वारा दमन कर दिया गया, फिर भी यह आंदोलन आगे चलते रहा। अंत में इस संप्रदाय के अनुयायी जो हैं बहावी दल में सम्मिलित हो गए। बुंदेला विद्रोह 1842 में ब्रिटिश शासन की दमनकारी भू राजस्व नीति के विरोध में बुंदेलखंड के सागर और दमोह इलाकों में बुंदेला लोगों ने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह कर दिया। बुंदेला विद्रोह 1842 में मधुकर शाह के नेतृत्व में शुरू हुआ था। यह विद्रोह इतना व्यापक और असरदार था कि उस समय सागर के नाम से ज्ञात क्षेत्र अधिकांश भाग।
ज्ञात क्षेत्र का अधिकांश जो भाग था ये विद्रोहियों के नियंत्रण में चला गया था। इस प्रदेश में जबलपुर, सागर, दमोह, बैतूल, सिवनी, मंडला, नरसिंहपुर, होशंगाबाद आदि जिले सम्मिलित थे। इस उग्र खूनी विद्रोह में विद्रोहियों ने अनेक अंग्रेज अधिकारियों की हत्या कर दी और इस इलाके से पीछे खदेड़ दिया। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पंद्रह साल पहले हुआ बिंदोला विद्रोह इतना प्रभावशाली था कि इस पर मधुकर कौकटक नाम से नाटक भी लिखा जा चुका है। चलिए आगे देखते हैं रामोसी विद्रोह 1822, 1825 26 और अठारह सौ उनतालीस इकतालीस के बीच कई बार हुआ। आदिम जाति रामोसी का निवास स्थान पश्चिमी घाट का क्षेत्र था। विद्रोह का प्रमुख कारण अंग्रेजों की भू राजस्व नीति तथा अत्यधिक लगान निर्धारण, लगान को वसूल करने के लिए कष्टदायी तरीकों का प्रयोग करना था। अत्यधिक लगान वसूली के कष्टदायी तरीकों के विरोध में 1822 में उनके सरदार चित्तूर सिंह ने विद्रोह कर दिया और सतारा के आसपास का क्षेत्र लूट लिया। 1825 से 26 तक अशांति बनी रही। 1840-41 के उपद्रव को दबाने के लिए अधिक शक्तिशाली सेना का प्रयोग करके ही इस क्षेत्र में शांति स्थापित की जा सकी। कच्छ का विद्रोह 1819 से 31 के बीच हुआ। अंग्रेजी सरकार के विरुद्ध कच्छ काठियावाड़ में विद्रोह हुआ। कच्छ के राजा भारमल को जब अंग्रेजों ने हटाकर उसके अल्पवयस्क पुत्र को गद्दी पर बिठाया तो भारमल और उसके समर्थक सरदार जो हैं छरेजा ने विद्रोह कर दिया। अंग्रेजों ने इस विद्रोह को दबाने का अथक प्रयास किया। 1831 में भारमल को पुनः गद्दी पर बिठाने के बाद ही यह विद्रोह शांत हो पाया। भील विद्रोह 1812 महाराष्ट्र का खानदेश जिला आदिम जाति भीलों का निवास स्थान था। आदिम जाति भील जो है खानदेश पर अंग्रेजी आधिपत्य से भयभीत थे। 1812 से 19 के आसपास जब महाराष्ट्र के खानदेश पर अंग्रेजों का आधिपत्य स्थापित हो गया तो भीलों ने अपने नए स्वामी सरदार दशरथ के नेतृत्व में अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह कर दिया। यह अठारह सौ सत्तावन तक चलता रहा और अठारह सौ सत्तावन में भागोजी और काजल सिंह जैसे नेताओं ने अंग्रेजों से लोहा लिया, किंतु अंग्रेजों द्वारा बड़ी कठोरता से इस विद्रोह का दमन कर दिया गया। अब सूरत का नमक आंदोलन 1844, तो 1844 में जब नमक कर ये एक रुपया आधा है ना, एक बटा दो रुपया प्रति मन से बढ़ाकर एक रुपया प्रति मन कर दिया गया। तो सूरत में 1844 में अंग्रेजी सरकार के विरुद्ध नमक आंदोलन की शुरुआत हुई। विद्रोह की तीव्रता को देखते हुए अंग्रेजों ने अतिरिक्त कर को हटा लिया। अब गडकरी विद्रोह 1844 में महाराष्ट्र के कोल्हापुर में यह आंदोलन हुआ। गडकरी लोग मराठों के किलों में कार्यरत वंशानुगत सैनिक थे। इस विद्रोह का नेतृत्व दाजी कृष्ण पंडित ने किया। सावंतवाड़ी विद्रोह 1844, 1844 में दक्कन में मराठा सांगत फोर्ड सावंत द्वारा विद्रोह किया गया। अंग्रेजी सेनाओं ने इस विद्रोह के विरुद्ध कठोर कार्रवाई की। परिणाम स्वरूप ये लोग गोवा चले गए। कालांतर में सावंतवाड़ी विद्रोहियों पर राजद्रोह के मुकदमे चलाकर उन्हें कठोर सजा दी गई। वेलीथम्पू का विद्रोह 1808 से 9 के बीच हुआ। तो 1805 में वेलेजली ने साम्राज्य विस्तार की नीति के तहत त्रावणकोर के शासक पर भी सहायक संधि को अपनाने पर दबाव डाला और उसके द्वारा कंपनी को धन न देने के कारण कंपनी को धन अंग्रेज रेजिडेंट धृष्टतापूर्ण व्यवहार करने लगे तथा शासक को भी हटा दिया। इसके विरोध में उसके दीवान वेलुथम्पी ने विद्रोह कर दिया। इस विद्रोह का नायर बटालियन ने अपना समर्थन दिया। एलुपंथी का विद्रोह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का पूर्वगामी कहा जाता है। अंग्रेजों से हुई लड़ाई में वेलु थम्पी घायल हो गया और जंगल की ओर भाग गया, जहां उसकी मृत्यु हो गई। मृत्यु के बाद भी अंग्रेजी सेना ने उसे सार्वजनिक रूप से फांसी पर लटका दिया। पोलीगारों का विद्रोह 1801 से 5 के बीच हुआ। तो अंग्रेजों के विरुद्ध हुए विद्रोहों में दक्षिण भारत के पोलीगारों का विद्रोह सबसे बड़ा था। दक्षिण के पोलीगारों को कंपनी की अधीनता स्वीकार करने के लिए विवश करना तथा अत्यधिक मालगुजारी वसूल करना इस विद्रोह के प्रमुख कारण थे। 1801 से 5 तक इस विद्रोह का नेतृत्व कटोम नायकन नामक पोलीगर ने किया, जिसे अंग्रेजों द्वारा फांसी दे दी गई। अब हम लोग देखेंगे अन्य महत्वपूर्ण विद्रोह वर्ष और नेतृत्वकर्ता। देखते हैं इसको। चुआर विद्रोह 1768 में दुर्जन सिंह के नेतृत्व में हुआ था। कहाँ? मिदनापुर, बंगाल में। और इससे संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य क्या था? अकाल एवं बढ़े हुए बढ़े हुए भूमि कर के कारण विद्रोह हुआ था। अकाल और भूमि कर बढ़ा दिया गया था, जिसके कारण। फकीर विद्रोह 1776 से 77 के बीच मजनू शाह एवं चिराग अली इसके नेतृत्व करता थे। बंगाल में हुआ था और यह मूलतः जो था, यह विद्रोह मूलतः धार्मिक विद्रोह था, धार्मिक विद्रोह, ठीक है। पाइक विद्रोह देखें तो 1817 से 25 के बीच हुआ था। बक्सी जगबंधु नेतृत्वकर्ता उड़ीसा में हुआ था। अंग्रेजों द्वारा भूमि कर में वृद्धि के कारण विद्रोह हुआ था। बघेरा विद्रोह 1818 से 20 के बीच हुआ था और इसमें क्या था, बघेरा सरदार के नेतृत्व में हुआ था और ओखा मंडल ये क्षेत्र था। बड़ौदा के गायकवाड़ों द्वारा अंग्रेजी सेना की सहायता से बघेरा लोगों से अत्यधिक कर उगाहने के विरोध में ये विद्रोह हुआ था। वहाबी विद्रोह जो है 1820 से 70 के बीच सैयद अहमद बरेलवी, इसमें संबंधित जो क्षेत्र है पटना, हैदराबाद, मद्रास, बंगाल, बम्बई, यूपी था। इस्लाम में सुधार करना इसका प्रमुख लक्ष्य था। अंग्रेजों एवं शोषक वर्ग के अन्य लोगों का विरोध करना। किट्टूर विद्रोह 1824 से 29 के बीच महारानी चेन्नम्मा इसकी नेतृत्वकर्ता थी। कर्नाटक इसका संबंधित क्षेत्र था। 1824 में उत्तराधिकार के प्रश्न पर अंग्रेजों का कित्तूर राज से विरोध हो गया। कूका विद्रोह, कूका विद्रोह जो है 1840 से 72 के बीच हुआ। भगवत भगत जवाहरमल राम सिंह कूका इसके नेतृत्वकर्ता पंजाब में हुआ था। सिख धर्म में प्रचलित बुराइयों और अंधविश्वासों को दूर करना। रंपा विद्रोह ये अठारह सौ नवासी से 1922 के बीच हुआ था और इसमें अल्लूरी सीताराम राजू नेतृत्वकर्ता, ये आपका आंध्र प्रदेश में हुआ था। साहूकारों के शोषण एवं वन कानून के विरुद्ध आंदोलन था। ताना भगत आंदोलन 1914 जतरा भगत नेतृत्वकर्ता छोटा नागपुर में हुआ था। आदिवासियों के द्वारा लगान की दर में वृद्धि एवं चौकीदारी कर के विरुद्ध आंदोलन था। नाई धोबी बंद आंदोलन 1919 में हुआ था। बाबा रामचंद्र नेतृत्व किए थे और प्रतापगढ़ में हुआ था। जमींदारों तालुकेदारों का सामाजिक बहिष्कार इसमें किया गया था। अब देखेंगे अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्रता संग्राम। तो अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह है ब्रिटिश औपनिवेशिक नीतियों के विरुद्ध भारतीयों में पिछले सौ वर्षों से संचित रोष का परिणाम था। इसका आरंभ तो कंपनी की सेना के भारतीय सिपाहियों से हुआ, लेकिन जल्द ही यह व्यापक क्षेत्र के लोग में भी शामिल हो गए। इसमें अठारह सौ सत्तावन के कारण क्या थे? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के राजनीतिक कारणों में देखें तो लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि, डलहौजी की व्यक्तिगत सिद्धांत, नाना साहब की पेंशन बंद करना, बहादुर शाह के उत्तराधिकारियों को राजकीय उपाधि और लाल किले से उन्हें वंचित करना, ये सब ये सब जो था लोक जन में आक्रोश की भावना को बढ़ाया था। और ब्रिटिश भू राजस्व नीतियाँ देखें तो अस्थायी बंदोबस्त, रैयतवाड़ी, महालवाड़ी, ये सभी ब्रिटिश नीतियों के कारण भारतीय हस्तशिल्प उद्योग निचले स्तर पर फैले। भ्रष्टाचार आदि ने जन भावनाओं को आक्रोशित किया। 1813 के चार्टर एक्ट के द्वारा ईसाई मिशनरियों के धर्मांतरण कार्यक्रमों को प्रोत्साहन, धार्मिक निरपेक्षता अधिनियम 1850 द्वारा ईसाई धर्म ग्रहण करने वाले को पैतृक संपत्ति में अधिकार, सती प्रथा, कन्यावध, बाल विवाह निषेध एवं विधवा पुनर्विवाह आदि को भारतीयों ने सामाजिक एवं सांस्कृतिक मामले में हस्तक्षेप माना और अपने धर्म की रक्षा के लिए उठ खड़े हुए। अंग्रेजी सेना में भारतीय सैनिक सूबेदार के पद से ऊपर नहीं जा सकते थे। साथ ही यूरोपीय तथा भारतीय सैनिकों के वेतन में असमानता था। ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा भारतीय सिपाहियों के साथ तिरस्कारपूर्ण व्यवहार किया जाता था। ये सभी ने सैनिकों के भावना को ठेस पहुंचाया, जिसकी परिणति विद्रोह के रूप में हुई। सेना ने भारतीयों के माथे पर तिलक लगाने, पगड़ी बांधने पर रोक लगा दी थी। इसकी जगह तुर्रा और पंख लगा हैट लगाने को विवश किया था। सैनिकों की निःशुल्क डाक सेवा बंद करना, सैनिकों को समुद्र पार ले जाना अन्य सैन्य कारणों में था। नेक्स्ट है, ब्रिटिश सेना में भर्ती होने वाले सिपाही जो थे मूलतः किसान वर्ग के ही थे। अतः किसानों की आशाएं, इच्छाएं एवं दुख दर्द को ये वर्दीधारी किसान अच्छी तरह समझ रहे थे। तात्कालिक कारण में ब्रिटिश शासन ने दिसंबर 1856 में सैनिकों के लिए ब्राउन बेस की जगह न्यू एनफील्ड राइफल के प्रयोग का फैसला लिया, जिसमें चिकनाई लगे कारतूसों को दांत से काटना पड़ता था, जिसके कारण जनवरी अठारह में यह अफवाह फैल गई कि कारतूस में गाय और सुअर की चर्बी लगी होती थी। इससे हिंदू और मुसलमान सिपाहियों को यह लगने लगा कि सरकार जानबूझकर उनके धर्म को भ्रष्ट करना चाह रही है। अब देखेंगे अठारह के विद्रोह के बारे में जो विभिन्न मत था। सर जॉन लॉरेंस सीले, इनका मत था कि ये पूर्णतः सैनिक विद्रोह था। डिजराइली ने इसे राष्ट्रीय विद्रोह माना। एल आर रिज ने इसे ईसाई धर्म के विरुद्ध एक धर्म युद्ध माना। टी आर होम्स सभ्यता एवं बर्बरता का संघर्ष इसे मानता है। जेम्स आउट्रम और डब्ल्यू टेलर ने इसे हिंदू मुस्लिमों का षड्यंत्र मानता है। बी डी सावरकर और अशोक मेहता ये राष्ट्रीय स्वतंत्रता के लिए सुनियोजित युद्ध मानते हैं।
डॉक्टर रामविलास शर्मा जन क्रांति मानते हैं, डॉक्टर ईश्वरी प्रसाद स्वतंत्रता संग्राम मानते हैं, आरसी मजूमदार इसे न तो प्रथम न राष्ट्रीय न ही स्वतंत्रता संग्राम मानते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का प्रारंभ और प्रसार देखते हैं तो भारतीय सैनिकों के द्वारा चर्बी वाले कारतूसों के प्रयोग करने से मना करने पर ब्रिटिश सरकार द्वारा उन पर अनुशासनहीनता का आरोप लगाकर उन्हें दंडित किया गया। 29 मार्च अठारह सौ सत्तावन को चौंतीसवीं रेजिमेंट बैरकपुर के सैनिक मंगल पांडे ने विद्रोह को विद्रोह की शुरुआत कर दी तथा लेफ्टिनेंट वाघ और मेजर सार्जेंट ह्यूसन को मुर्शिदाबाद के निकट गोली मारकर गोली मार दी, जिससे लेफ्टिनेंट बाघ की मृत्यु हो जाती है। 8 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे को फांसी दे दी गई तथा इस सैन्य टुकड़ी को भंग कर दिया गया, जिससे अन्य टुकड़ियों में भी असंतोष फैला। 24 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को मेरठ में तैनात घुड़सवार सेना के लगभग 90 सिपाहियों ने चर्बी वाले कारतूसों का इस्तेमाल करने से मना कर दिया। 9 मई अठारह सौ सत्तावन को इनमें से पचासी सिपाहियों को बर्खास्त कर दिया गया और 10 वर्ष की सजा सुनाई गई। इसके विरोध स्वरूप मेरठ में तैनात ब्रिटिश सेना के भारतीय सिपाहियों ने 10 मई अठारह सौ सत्तावन को विद्रोह कर दिया। तदनुसार इसके बाद क्या होता है कि 11 मई को मेरठ के विद्रोही दिल्ली पहुंचते हैं और 12 मई अठारह सौ सत्तावन को उन्होंने दिल्ली पर अधिकार कर लेते हैं। 20 नेटिव इन्फेंट्री जो है मेरठ स्थित छावनी तथा थ्री एल सी की पैदल सैन्य टुकड़ी ने 10 मई अठारह सौ सत्तावन को विद्रोह करना प्रारंभ कर दिया। शीघ्र ही उत्तर मध्य प्रांत और अवध में विद्रोह ने विकट रूप धारण कर लिया। इस विद्रोह का देश के लगभग प्रत्येक भाग में प्रभाव देखने को मिला, किंतु मद्रास इससे अछूता ही रहा। 12 मई अठारह सौ सत्तावन को विद्रोहियों ने दिल्ली पर अधिकार कर लिया। लेफ्टिनेंट बिलोई द्वारा दिल्ली में शस्त्रागार का कार्यवाहक ये थे, तो कुछ प्रतिरोध किया गया परंतु पराजित हुआ। दिल्ली में विद्रोहियों का आरंभिक नेतृत्व मुगल शहंशाह बहादुर शाह जफर कर रहे थे, लेकिन 3 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को नेतृत्व की कमान बख्त खान के हाथों में आ गई। विद्रोहियों द्वारा ब्रिटिश सेना नायक जॉन निकोलसन की हत्या कर दी गई। लेफ्टिनेंट हडसन ने मुगल सम्राट के दो पुत्रों मिर्जा मुगल एवं मिर्जा खिज्र सुल्तान और पोते मिर्जा अबू बक्र को दिल्ली के लाल किले के सामने गोली मार दी।
हुमायूं के मकबरे से बहादुर शाह द्वितीय को गिरफ्तार कर लिया गया तथा उन्हें निर्वासित कर रंगून भेज दिया गया, जहां अठारह सौ बासठ ईस्वी में उनकी मृत्यु हो गई। लखनऊ में यह विद्रोह 4 जून अठारह सौ सत्तावन को प्रारंभ हुआ। ब्रिटिश रेजिडेंट हेनरी लॉरेंस के विद्रोहियों ने इन हत्या कर दी। अठारह सॉरी नवंबर अठारह सौ सत्तावन में सर कॉलिन कैंपबेल ने गोरखा रेजिमेंट की सहायता से लखनऊ पर पुनः कब्जा कर लिया। बेगम ऑफ अवध के नेतृत्व में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह लखनऊ में सक्रिय रहा। 5 जून अठारह सौ सत्तावन को कानपुर में विद्रोह हुआ। कानपुर में पेशवा बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र नाना साहब धोंडूपंत ने विद्रोह को नेतृत्व विद्रोह का नेतृत्व किया, जिसमें उनकी सहायता तात्या टोपे रामचंद्र पांडुरंग ने किया था। नाना साहब के मुख्य सलाहकार दीवान अजीमुल्ला खान थे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में उनकी भूमिका महत्वपूर्ण रही, इसी कारण उन्हें क्रांति दूत अजीमुल्ला खान कहा जाता है। कॉलिन कैंपबेल ने कानपुर पर दिसंबर अठारह सौ सत्तावन में अधिकार स्थापित कर लिया। नाना साहब अंततः नेपाल चले गए तथा तात्या टोपे को ग्वालियर के सिंधिया महाराज के सामंत मान सिंह ने धोखे से अंग्रेजों के हाथ पकड़वा दिया और इन्हें 18 अप्रैल अठारह सौ उनसठ ईस्वी में शिवपुरी में फांसी दे दी गई। अब देखेंगे झांसी की रानी लक्ष्मीबाई गंगाधर राव की विधवा थी। इन्होंने अंग्रेजों द्वारा उनके दत्तक पुत्र दामोदर राव को वैधता न दिए जाने के कारण के विरोध में 5 जून अठारह सौ सत्तावन को विद्रोह आरंभ कर दिया, जहां रानी लक्ष्मीबाई का सामना सर ह्यूरोज से हुआ। लक्ष्मीबाई युद्ध करते करते कालपी जा पहुंची, जहां ह्यूरोज की सेना पराजित हुई। यहां से चलकर ग्वालियर पहुंची। सिंधिया जो कि अंग्रेज का समर्थक था, इसकी सेना विद्रोहियों से मिल गई, जिसकी सहायता से रानी ग्वालियर पर अधिकार कर ली। अंग्रेज सेनापति स्मिथ तथा ह्यूरोज की सम्मिलित सेनाओं ने ग्वालियर पर आक्रमण कर दिया और यहीं जून अठारह सौ अंठावन को रानी वीरगति को प्राप्त हुई। अंततः ग्वालियर पर अंग्रेजों का आधिपत्य स्थापित हो गया। बरेली में खान बहादुर खान द्वारा विद्रोहियों का नेतृत्व किया गया। उसने अपने आप को नवाब घोषित कर दिया। बरेली में विद्रोह का दमन कैंपबेल ने किया और खान बहादुर खान को फांसी की सजा हुई। फैजाबाद में विद्रोह का नेतृत्व मौलवी अहमदुल्ला ने किया। इसका इनका विद्रोह इतना आघातकारी था कि अंग्रेजों ने इन्हें पकड़ने के लिए पचास हजार रुपये का इनाम घोषित किया था, किंतु 5 जून अठारह सौ अंठावन को अहमदुल्ला की रुहेलखंड की सीमा पोबाया में गोली मारकर हत्या कर दी गई। कहा जाता है कि मौलवी अहमदुल्ला शाह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन थे। जगदीशपुर आरा बिहार में वहाँ के प्रमुख जो जम जमींदार कुंवर सिंह ने नेतृत्व, विद्रोह का नेतृत्व किया। उन्होंने अंग्रेजों को बहुत हानि पहुंचाई, किंतु जख्मी हो जाने के कारण 26 अप्रैल अठारह को इनकी मृत्यु हो जाती है। ठीक है, 26 अप्रैल अठारह को। दीवान मनीराम दत्त ने असम में विद्रोह की शुरुआत की तथा अंतिम राजा के पोते कंदर्पेश्वर सिंह को राजा घोषित कर दिया, किंतु अंग्रेजों द्वारा इस विद्रोह का दमन भी बड़ी क्रूरता से किया गया तथा मनीराम दत्त को फांसी दे दी गई। विद्रोह इतना प्रभावशाली था कि दक्षिण भारत के कुछ क्षेत्रों में भी इसका प्रसार हुआ, जैसे उड़ीसा में संभलपुर के राजकुमार सुरेंद्र शाही और उज्जवल शाही विद्रोहियों के नेता बने। अठारह में सुरेंद्र शाही ने आत्मसमर्पण कर दिया। दक्षिण भारत के साथ साथ पश्चिमी भारत जैसे राजस्थान में कोटा ब्रिटिश विरोधियों का प्रमुख केंद्र रहा, जहां जयदयाल और उसके भाई हरदयाल ने अठारह का विद्रोह किया। बाद में जयदयाल को तोप से बांधकर उड़ा दिया गया। गोरखपुर डिवीजन में गजाधर सिंह के नेतृत्व में विद्रोह हुआ, जिसे बाद में दबा दिया गया। मथुरा तथा उसके निकटवर्ती क्षेत्रों के नेतृत्व में देवी सिंह ने विद्रोह किया, जबकि मेरठ के आसपास के क्षेत्रों का नेतृत्व कदम सिंह ने किया। अठारह का विद्रोह व्यापक जन समर्थन पाकर भारत के बहुत बड़े भू क्षेत्र में फैल गया था। समाज के लगभग सभी वर्गों की भागीदारी इस विद्रोह में थी, किंतु यह संपूर्ण देश या समाज के सभी वर्गों को अपने प्रभाव में नहीं ला सका। ये तो देखते हैं अठारह के विद्रोह एक नज़र में, विद्रोही नेता, विद्रोह का दिन, विद्रोह कुचलने वाले सेना नायक और समर्पण का दिन। तो दिल्ली केंद्र में विद्रोही नेता थे बहादुर शाह जफर बख्त खान, और यहाँ पे 12 मई अठारह को विद्रोह शुरू हुआ था। निकोलसन और हडसन ने इसे खत्म किया था। लखनऊ में बेगम हजरत महल बिरजिस कादिर थे। यहाँ शुरू हुआ था 4 जून अठारह को और कॉलिन कैंपबेल ने यहाँ पे विद्रोह को कुचला था। कानपुर में देखें तो नाना साहब तात्या टोपे 5 जून अठारह को यहाँ विद्रोह शुरू हुआ था। कॉलिन कैंपबेल ने ही यहाँ खत्म किया था। झांसी और ग्वालियर में रानी लक्ष्मीबाई तात्या टोपे ने जून अठारह में और ह्यूरोज यहाँ पे कुचला था विद्रोह को। जगदीशपुर कुंवर सिंह और अमर सिंह संबंधित हैं। 12 जून अठारह को शुरू हुआ था और विलियम टेरर ने इसको कुचला था।
ये फैजाबाद, फैजाबाद में मौलवी अहमदुल्ला जून अठारह सौ सत्तावन में शुरू हुआ था। रेनॉड, जनरल रेनॉड ने इसे खत्म किया था। इलाहाबाद में लियाकत अली जून अठारह सौ सत्तावन में और यहाँ कर्नल नील ने खत्म किया था। बरेली में खान बहादुर खान जून अठारह सौ सत्तावन में और विंसेंट आयर ने इस यहाँ पे विद्रोह को कुचला था। अब देखेंगे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से संबंधित पुस्तकें। तो बी डी सावरकर के द्वारा लिखा गया है first war of Indian independence, the sepoy mutiny and the revolt of 1857, ये आरसू मजुमदार के द्वारा लिखा गया है। 1857 ये एस एन सेन के द्वारा, the great rebellion Ashok Mehta के द्वारा, रिवेलियन 1857 पीसी जोशी के द्वारा, the peasant and the Raj ये एरिक स्टोक के द्वारा लिखा गया है। ब्रिटिश भारत में अर्थव्यवस्था से जुड़ी प्रथाएं, ये ददनी प्रथा, इस प्रथा के अंतर्गत ब्रिटिश व्यापारी भारतीय उत्पादकों, कारीगरों एवं शिल्पियों को अग्रिम संविदा पेशगी के तौर पर रुपया देते थे। कमियोटी प्रथा बिहार एवं उड़ीसा में प्रचलित इस प्रथा के अंतर्गत कृषि दास के रूप में खेती करने वाले कमिया जाति के लोग अपने मालिकों से लिए गए ऋण पर दी जाने वाली ब्याज राशि के बदले में आजीवन उनकी सेवा करते थे। तीन कठिया प्रथा, इस प्रथा के अंतर्गत चंपारण के किसानों को अपने ब्रिटिश बागान मालिकों के साथ किए गए अनुबंध पर अपनी जमीन के करीब तीन बटा बीस भाग पर नील की खेती करनी होती थी। दुबला हाली प्रथा भारत के ये पश्चिमी क्षेत्र में मुख्यतः सूरत में प्रचलित इस प्रथा के अंतर्गत दुबला हाली नामक भूदास अपने मालिकों को ही अपनी संपत्ति और स्वयं का संरक्षक मानते थे। अब देखिए ब्रिटिश भारत में किसान आंदोलन दिया हुआ है, इसको देखना है। तो आंदोलन रंगपुर विद्रोह सत्रह सौ तिरासी में हुआ था, ये धीरज नारायण इसके नेतृत्व करता थे, ठीक है। दिनाजपुर में ये हुआ था। और ये आप देख लीजिएगा कारण और प्रगति, दिशा और परिणाम, आप इसको देख लीजिएगा। प्रारंभिक मोपला विद्रोह 1836 से चौवन के बीच मालाबार में हुआ था। के एम हाजी सीधी कोया थंगल इसके नेतृत्व करता थे। नील विद्रोह 1859 टू 60 में बंगाल में दिगंबर विश्वास, विष्णु विश्वास इसके नेतृत्व करता थे। पाबना विद्रोह 1873 से 76 में बंगाल में हुआ था। ईशान चंद्र राय, शंभूपाल, केशव चंद्र राय इसके नेतृत्व करता थे। दक्कन विद्रोह देखें तो दक्कन विद्रोह जो है ये आपका हो जाएगा 1875 में महाराष्ट्र के पूना, अहमदनगर, सोलापुर व सतारा जिले में हुआ था, बाबा साहब देशमुख नेतृत्व के नेतृत्व में। पंजाब के कृषकों का आंदोलन 1890 से 1900 में और पंजाब में बिजौलिया किसान आंदोलन 1905 से 13 के बीच हुआ था मेवाड़ में, ठीक है। और इसके नेतृत्वकर्ता भूप सिंह राठी, विजय सिंह पथिक उर्फ राष्ट्रीय पथिक मणिकलाल वर्मा थे। चंपारण सत्याग्रह 1917, ये चंपारण, रामनगर, मोतिहारी, बेतिया में हुआ था, महात्मा गांधी नेतृत्वकर्ता। खेड़ा विद्रोह, खेड़ा सत्याग्रह 1918 में खेड़ा गुजरात में, और ये महात्मा गांधी नेतृत्व करता थे। अवध किसान आंदोलन 1920 में प्रतापगढ़, रायबरेली, सुल्तानपुर, फैजाबाद में हुआ था। झिंगुरी सिंह, बाबा रामचंद्र, दुर्गापाल सिंह इसके नेतृत्व करता थे। एका आंदोलन जो हुआ था 1921-22 में बाराबंकी, हरदोई, बहराइच, सीतापुर में हुआ था। मदारी पासी नेतृत्व करता थे। मालाबार का मोपला विद्रोह 1921 में मालाबार में हुआ था। Yakub Hasan, U Gopal Menon, P Moideen, Koya Ali Musliyar थे। बारदोली सत्याग्रह 1928 में सूरत का बारदोली तालुका सरदार वल्लभ भाई पटेल इसके नेतृत्व करता थे। आंध्र आंदोलन जो था 1928 से 38 के बीच तटीय आंध्र में हुआ था। एनजी रंगा, पी सदरैया, बनली सत्यनारायण, टंटू सत्यनारायण राजू इसके नेतृत्व करता थे। अब देखेंगे आगे मालाबार कृषक आंदोलन 1934 से 40 के बीच केरल का मालाबार तट में क्षेत्र में हुआ था। R Ramachandra Vedumgadi, V Krishna Pillai, T Prakasam इसके नेतृत्व करता थे। पंजाब में किसान आंदोलन ये 1930 से 40 के बीच हुआ था। जालंधर, अमृतसर, होशियारपुर, लावलपुर, शेखपुरा क्षेत्र था और सोहन सिंह भाकना, बेदी ज्वाला सिंह, तेज सिंह, मास्टर हरि सिंह, बाबा रूर सिंह इसके नेतृत्व करता थे। वर्ली आंदोलन 1945 से उनचास के बीच हुआ है, बम्बई के निकट वर्ली क्षेत्र में गोदावरी पुरुल लेकर इसके नेतृत्व करता। तेभागा जो है 1946 से 50 के बीच दिनाजपुर, रंगपुर, जलपाईगुड़ी, मेमन सिंह, मिदनापुर, ये 24 परगना खुलना इन सभी जगहों पे हुआ था और ये सभी इसके नेतृत्व करता थे। पुनप्पा वायलर विद्रोह उन्नीस सौ छियालीस त्रावणकोर में हुआ था। पन्नम धातु पिलई साम्यवादी जन इसके नेतृत्व करता थे। तेलंगाना जो है, तेलंगाना आंदोलन 1946 से इक्यावन के बीच हुआ है और ये तेलंगाना क्षेत्र में संदरया इसके वो थे नेतृत्वकर्ता। तो देखिए ये आपका जो ब्रिटिश शासन के प्रति भारतीयों की प्रतिक्रिया चैप्टर था, ये आपका कंप्लीट हो गया। चलिए तो इस वीडियो को आज यहीं रोकते हैं। इसके दो चार चैप्टर और बचे हैं, तो आपको एक नेक्स्ट वीडियो में एक और वीडियो आएगा इसका, उसमें आपको इसका चैप्टर कंप्लीट करा दिया जाएगा। चलिए तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।